Swaraj Mission, आपकी आवाज़।
नमस्कार, मैं प्रकाश पुंज पांडे और आप देख रहे हैं Swaraj Mission पे the PP show. PP show के आज के इस एपिसोड में हमारे साथ एक बेहद ही विशिष्ट अतिथि जुड़े हैं। इनका मैं परिचय कराने से पहले आपको बता दूँ कि पर आज हमने सेगमेंट चेंज किया है और अब हम आए हैं कला के क्षेत्र में। जी हाँ, कला के क्षेत्र से मेरा पर्याय है जो आज हमारे साथ मेहमान जुड़े हैं वो एक फेमस Cartoonist हैं। इनकी बहुत सी उपलब्धियाँ हैं और बहुत सी उपलब्धियों के साथ साथ उन उपलब्धियों को हासिल करने में बहुत सा संघर्ष भी है। तो इनके जीवन के संघर्षों की कहानी इन्हीं के ज़बानी आज हम दर्शकों तक लाने का प्रयास करेंगे। हम स्वागत करना चाहेंगे Triambak Sharma जी का। Triambak जी एक फेमस Cartoonist हैं और क्या-क्या इनकी उपलब्धियाँ हैं वो यही बताएँगे। तो Triambak जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
Triambak जी, शुरुआत करते हैं कि आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि कैसी है और आपका फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, बचपन में Triambak कैसे थे?
हम्म, हम लोग एक सामान्य परिवार के ही हैं और मिडिल क्लास फैमिली जिसको बोलते हैं आप लोग। और मेरे फादर श्री मृत्युंजय शर्मा जी अभी Bhilai में हैं, रहते हैं। मेरे छोटा भाई भी वहीं है। और मेरा जो बचपन है वो Durg और Bhilai में बीता। तो Durg में विश्वदीप विद्यालय में हम पढ़ते थे। और बचपन से ही मैं बहुत इंट्रोवर्ट था, तो मतलब बिल्कुल मुखर नहीं था, द, बिल्कुल दबा हुआ, शांत, डरपोक भी कह सकते हैं आप। तो उस तरह का ही मैं, क्योंकि मुझे लगता है कि वो कोई कलाकार था जो अंदर था, जो आ, मतलब छिपा हुआ रहता है ना, इंट्रोवर्ट लोग होते हैं। तो हालाँकि हमारे परिवार में कोई कला फैमिली से नहीं था और मुझे भी नहीं पता था कि मेरे अंदर कोई Cartoonist है, और ना ही मैंने कोई कोर्स किया है, ना मैंने कोई मतलब किसी से शिक्षा ली है उसकी, और ना ही मेरा कोई ऐसा वो था मोटिव। मेरा मोटिव था जर्नलिज्म का ही, मतलब हाँ, जर्नलिज्म और कविता लिखना, कहानी लिखना। हम लोग बचपन से कवि सम्मेलन होता था गंजपारा में, Durg में, तो हमारी दादी की गोद में बैठ के हम कवि सम्मेलन सुना करते थे। तो उसमें जो संस्कार जो मिलते ना, तो मतलब बचपन से कविता सुबह चार बजे तक बैठ के सुन रहे हैं, है ना, भले ऊँग रहे हैं तो, लेकिन वो फिर बाद में कैसेट में सुन रहे हैं।
फिर पत्रकारों का हमारे घर आना जाना होता था।
मतलब आपको इंटरेस्ट था वो सब चीज़ों में?
हाँ, मुझे मतलब हमारे यहाँ जो साहित्यिक एक वो था, मतलब उसका कारण फिर बाद में पता चला कि हमारी दादी ने बताया कि जो माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं, थे, वो मेरे दादी के मामा हुआ करते थे। हाँ, हम लोग बाबई के थे, तो तो शायद वो पीढ़ी में कुछ, हालांकि जब कोई बड़ा व्यक्ति अपने परिवार में कहीं होता है तो अपन उसको बिल्कुल जोड़ लेते हैं, तो वैसी बात हो सकती है। लेकिन और कोई भी मेरे बाकी परिवार में लिखने वाले तो थे, मतलब जो शौकिया लिखते थे, चाचा लोग, पिताजी भी पत्रकारिता में और उनसे जुड़े हुए थे, मोतीलाल वोरा जी के साथ, कनक तिवारी उनके मित्र हैं। तो ये लोग, तो एक अपने आप एक माहौल बन रहा था जो मुझे लिखने के लिए प्रेरित करता था। देशबंधु अखबार हम लोग बचपन से पढ़ रहे थे, उसमें पढ़ने का बड़ा चलन था। फिर और गर्मी की छुट्टियों में हमारे पास उस समय तो उस कालखंड में और कुछ होता नहीं था, तो लोटपोट, मधुमुस्कान, पराग, नंदन, यही हमारी, और उसको लेना भी बड़ा मतलब वो था ना कि क्योंकि हम लोग लोअर मिडिल क्लास के ही, मिडिल क्लास के थे, तो ख़रीदना भी उसको अफोर्ड नहीं करते थे, तो किराए से लाते थे, है ना, किराए से ला के पढ़ के फिर वापस करते थे। तो वो सब जो चीज़ है, मुझे लगता है कि वो सब अंदर में जो बच, बच्चे के अंदर जो बैठता है ना, हीरोज़ उसके, चाचा चौधरी और हाँ कॉमिक्स, और तो वो सब बचपन मेरे अंदर वो बैठता गया शायद।
हाँ हाँ हाँ, कॉमिक्स जो पढ़ते हैं।
और फिर वो जर्नलिज्म में मैं आया, जर्नलिज्म भी मैंने की, बी एस सी मैथ्स किया Bhilai से, फिर बीजे यहाँ से किया Chhattisgarh College से, और मैं पत्रकारिता करने के लिए फिर देशबंधु गया।
अच्छा।
लेकिन देशबंधु उस समय क्या था कि <clears throat> पत्रकारों से ज़्यादा उनको चाहिए था मार्केटिंग वाला बंदा, और मैं इंग्लिश मीडियम का था, तो उन तो मुझे मार्केटिंग में डाल दिया जाता था कि तुम मार्केटिंग करो, साथ साथ तुमको जो करना है करते रहो।
हाँ।
तो ऊपर वाला कैसे आपको प्लान तैयार करता है, क्योंकि आप वैसे ही इंट्रोवर्ट थे, मार्केटिंग तो बहुत ही बेशर्मी वाला काम है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा है ना अपोजिट काम था, है ना।
हम्म हम्म जी। हम्म आपके नेचर के अपोजिट काम था वो। हाँ।
तो ऊपर वाला ऐसा आपको तैयार करता है क्योंकि कलाकार कभी भी मार्केटिंग नहीं कर सकता, है ना। तो वो ऊपर वाले ने ऐसा बनाया कि उस समय तक पता भी नहीं था कि हम Cartoonist हैं, है ना।
ओके।
हाँ, बच्चों की कविता लिख रहे हैं, कहानी लिख रहे हैं, देशबंधु में छप रही है, खुश हो रहे हैं, है ना। फिर देशबंधु में मार्केटिंग की, फिर तो वहाँ से उसके बाद फिर नवभारत गए।
अच्छा।
तो नवभारत में मुझे मार्केटिंग के कारण ही मैं Cartoonist बना। हाँ, क्योंकि जब मैं एक क्लाइंट के पास, वो यहाँ पर हैं अभी लड्डू गोपाल जी, जी के अग्रवाल, उनकी एक दरवाज़ा बनाने की फैक्ट्री थी, भीमसरिया डोर्स।
अच्छा। ओके।
<clears throat> तो उस समय देशबंधु में एक कॉलम आता, उस समय अखबार तो दो तीन ही थे और अखबारों की बहुत इज्जत थी, है ना।
हम्म। जी बिल्कुल।
मतलब मैं मार्केटिंग में था, लेकिन मैं अगर Raipur में निकलता था <clears throat> तो लोग खड़े हो जाते थे कि कोई नवभारत से आया है, है ना।
हम्म।
मतलब इतना सम्मान था।
बिल्कुल।
विज्ञापन का वो स्तर नहीं था जो आज है।
हम्म हम्म।
मतलब विज्ञापन को विज्ञापन छपना मुश्किल होता था अखबारों में।
बिल्कुल।
<clears throat> तो उस वो जो क्लाइंट थे मेरे, उनके पास जब मैं गया तो उन्होंने उनके जो राइवल थे, देशबंधु में आता था उल्टा पुल्टा, एक जोक आता था चुटकुला, उसके नीचे एक विज्ञापन आता था, गुड मॉर्निंग गुड डोर में good houses Goyal doors.
हम्म। जी। हम्म। हम्म। okay. Okay.
तो वो उनके प्रतिद्वंदी थे।
हाँ।
तो उन्होंने कहा कि Triambak हमको जो है ऐसा एक कॉलम नवभारत में चाहिए, उसमें रोज़ हम ऐसे ही विज्ञापन देंगे Raipur बिलासपुर एडिशन में।
हम्म।
और चूंकि मेरे पास मेरे अंदर क्रिएटिविटी तो पनप रही थी, मिट्टी तो थी, है ना, और वो कुछ रास्ता ढूंढ रही थी,
हाँ हाँ। बिल्कुल।
तो मुझे लगा कि वो कॉलम मैं क्यों नहीं बना सकता।
अरे वाह, बहुत बढ़िया।
बस, तो that was the turning point.
Okay.
मतलब आप उस पच्चीस साल बाद उम्र के आपको पता चलता है कि आप क्या करने वाले हो, है ना, ये डेस्टिनी है।
बिल्कुल। हम्म।
तो अब मैं प्रबंधन को मैंने कहा कि भाई ऐसा ऐसा है, और मुझे लगा, मुझे Cartoon शुरू से आकर्षित करते थे, कॉमिक्स बचपन से।
हाँ, कॉमर्स जी जी।
तो कॉम और Cartoon इसलिए भी आकर्षित करते थे कि वो कम शब्दों में कम जगह लेकर अपनी बात कह देते।
बिल्कुल।
और इंट्रोवर्ट आदमी क्या है कि वो टू द पॉइंट बात करना चाहता है, उसको लंबी बात करना मुझे कभी अच्छा नहीं लगा।
हम्म।
लंबी मैं आज तक मैं सुरेंद्र मोहन पाठक नहीं पढ़ पाया, <clears throat> लेकिन हाँ मैं ओशो की मोटी मोटी बुक पढ़ लिया। तो इसका मतलब ये नहीं कि मुझ मैं पढ़ने के वॉल्यूम से डरता हूँ, है ना, लेकिन मैं उस कंटेंट से सहमत नहीं होता हूँ।
हम्म। इंटरेस्ट जिसमें रहता है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
इंटरेस्ट जिसमें रहता तो मैं मोटा भी पढ़ लेता हूँ, है ना, लेकिन उसमें इंटरेस्ट नहीं है मुझे।
ठीक है।
लेकिन वो राजन इकबाल की कॉमिक्स में पढ़ लेता था, ठीक है, छोटी छोटी वो उसकी वो आती थी पॉकेट सीरीज।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
तो वहाँ फिर वो टर्निंग पॉइंट हुआ। तो फिर मैंने बहुत ही ख़राब Cartoon बनाया, क्योंकि आइडियाज़ तो थे लेकिन रेखाएँ तो थी नहीं।
हम्म।
रेखाएँ हम लोग क्योंकि इंग्लिश मीडियम में पढ़े हैं तो एक ड्राइंग की क्लास होती थी, और मेरे घर में मेरे चाचा थे, वो भी एक थोड़ा सा उनका हाथ अच्छा था, कुछ ऐसा बनाते रहते थे।
जी।
तो बचपन में मैंने हनुमान जी और गणेश जी बनाना सीखा था, है ना, मतलब वो बनाता था मैं।
ओ। ओके।
तो वो तो मुझे फिर मैंने वो कटाक्ष की क्षमता तो ब्राह्मण होने के कारण वैसी थी, वो हम ईश्वर प्रदत्त है हम लोग को कि हम लोग सीधे मुँह बात नहीं करते, है ना।
जी। जी।
<laughs> तो है ना कि अगर आप मेरे घर आए तो मैं बोलूँगा कि अच्छा आज सूरज कहाँ से हुआ, मतलब ये नहीं बोलूँगा कि अच्छा हुआ आप आए।
<laughs> बिल्कुल।
तो हम लोग के अंदर वो कटाक्ष ब्राह्मणों में था ही, और मेरे परिवार में बहुत कटाक्ष है, मतलब इतना तीखा बोलते हैं कि आप तकलीफ में आ जाएंगे।
जी। हम्म हम्म।
तो वो शायद वो मुझे परिवार से मिला।
जी।
तो वो <clears throat> कटाक्ष की क्षमता और ये दोनों का कॉम्बिनेशन हुआ और मार्केटिंग का, तो फिर मैंने वो शुरू किया। और अब मैं Cartoon बनाता था और Raipur में घूमता था, उस समय और तो कोई माध्यम थे नहीं, तो तुरंत आपको रिएक्शन मिलता था, है ना।
हाँ।
एक संपादक के नाम पत्र आते थे, वो है कम्युनिकेशन का माध्यम, बाकी डायरेक्ट था।
हम्म।
तो मैं जब मार्केट जाता था तो लोग उस दिन Cartoon की बा-, बात करते थे, तारीफ़ करते थे, डिस्कस करते थे। और मेरा नाम इतना कठिन था कि मुझे उसको फेमस करना था, Triambak Sharma.
हाँ।
और Cartoon ही ऐसी चीज़ जिसमें आपका रोज़ नाम छपता है।
बिल्कुल।
तो वो एक, उसके बाद फिर मुझे लगा कि अब मुझे एक राह मिल गई, है ना।
हम्म।
तो और फिर धीरे धीरे मैंने फिर R.K.Laxman जी की बुक्स लाया, उसको कॉपी किया, Cartoon के स्टाइल देखना था कैसे, क्योंकि बनाने का कुछ कारण ही नहीं था पहले, अब कारण था।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मेरे कमेंट्स तो अच्छे थे, रेखाओं को ठीक करने में मुझे टाइम लगा, लेकिन चूँकि एक शौक था हो गया। और इस तरह से फिर मैं उस फील्ड में चला गया और वो मेरे ऊपर हावी हो गया। फिर, फिर मैंने Cartoon पर पूरा, अ, दिल्ली गया, भोपाल गया, लोगों से, कार्टूनिस्टों से मिला। अब मेरे पास दो ऑप्शन थे <clears throat> कि या तो मैं अपने आप को एक Cartoonist के रूप में, हालांकि यहाँ पर Cartoonist के लिए नौकरी नहीं थी उस समय, फ्री में ही छप रहा था, मैं तो पैसा दे रहा था,
हाँ। अच्छा, मतलब आप पैसा दे रहे थे?
भाई मैं तो विज्ञापन का पैसा दे रहा था ना, तभी तो Cartoon छप रहा था।
ओ। हम्म।
मुझे तो मार्केटिंग का सैलरी मिल रही थी या कमीशन मिल रहा था, लेकिन Cartoon तो मैं फ्री ही दे रहा था कॉलम।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो और चूंकि यहाँ पर उस समय Cartoonist की पोस्ट हुआ नहीं करती थी, अभी भी नहीं है, Cartoonist की का, का राह बहुत कठिन है।
हम्म जी।
तो मैं भोपाल दिल्ली जाके सब कार्टूनिस्टों से मिला, वहाँ की दुनिया देखा, तो मुझे लगा दिल्ली बॉम्बे का जो संघर्ष था, मैं जैसे बहुत संघर्ष वाला काम कर रहा हूँ, लेकिन नि-, निरर्थक संघर्ष नहीं चाहता, समझ रहे आप?
हाँ। नहीं, संघर्ष संघर्ष भी करना है लेकिन कंफर्ट जोन में।
जैसे, जैसे नहीं नहीं, कंफर्ट जोन नहीं, संघर्ष वहाँ करना है जहाँ पर कोई नहीं कर रहा हो।
मीन्स संघर्ष सही दिशा में।
मतलब जैसे पूरी भीड़, जैसे आप भोजन करने जाते हैं, रिसेप्शन में जाते हैं, तो मैं देखूंगा कि भीड़ लगी है ना तो मैं नहीं खाऊंगा, जो खाली काउंटर है ना मिठाई खा के आ जाऊंगा, ठीक है, नहीं खाऊंगा, क्योंकि मुझे वो निरर्थक संघर्ष लगता है, है ना।
हाँ, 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 भले ही आप खाना ना खाएं।
वो भूख का संघर्ष नहीं है, वो तो घर जाके खाना भी खा लेंगे अपन, है ना। लेकिन अगर किसी के लिए लड़ना है तो फिर मैं लड़के वो उसको, उसको खाना दे दूंगा, तो वैसे ही मुझे लगा कि Cartoon की विधा, फिर मैंने पता किया कि एक मैगजीन निकला करती थी शंकर्स वीकली, और मैं शुरू से ही ये सोचता था कि मुझे कुछ ऐसा करना है जो कोई ना कर रहा।
ओके।
मैं मतलब सामान्य ज़िंदगी नहीं चाहता था कि हाँ भाई आप पैदा हुए, Bhilai स्टील प्लांट में आपकी नौकरी लग गई, पिताजी जैसे Bhilai स्टील प्लांट में थे, नौकरी लग गई, आपने जीवन बिता दिया, ख़त्म। तो मैं वो नहीं चाहता था। मैं हमेशा चाहता था कि वो किया जाए जो कोई ना कर रहा हो। तो फिर मैंने पता किया तो कोई मैगजीन निकला नहीं करती थी देश में शंकर्स वीकली के बाद। शंकर्स वीकली निकलती थी नेहरू जी के टाइम में, और वो इमरजेंसी में बंद हुई।
अच्छा। ओके।
और शंकर पिल्लई जो थे, बड़े Cartoonist थे और नेहरू जी के मित्र थे, जो दिल्ली से निकालते थे, वो वीकली थी वो मैगजीन। और तो उन्होंने जब मैगजीन बंद की तो उनका फिर मैंने उनकी मैगजीन ढूंढा। उस मैगजीन को ढूंढने के लिए फिर मुझे यहाँ पर अपना लाइब्रेरी है जो विवेकानंद लाइब्रेरी, वहाँ पर उसका वॉल्यूम मिला मुझे बाइंडेड।
अच्छा।
तो फिर मैंने उसको वहाँ जाके मेंबर बना, उसको देखा, उसको देखा कि कैसे मैगजीन निकला करती थी। तो फिर मुझे लगा कि मुझे मैगजीन निकालना चाहिए। मैं भास्कर में भी वहाँ नवभारत से भास्कर गया, भास्कर मेरा Cartoon फ्रंट फ्रंट पेज में छपने लगा, लेकिन वहाँ भी मुझे मार्केटिंग में रखा गया।
अच्छा।
हाँ, मेरा Interview भी छपता था, ये मतलब मैं सब करता था, लेकिन मैं मुझे मार्केटिंग में ही एक वो लग जाता है कि यार यार तुम इसी में रहो।
तो कभी आपने संपादकों से ये प्रश्न नहीं किया कि आ, मेरा तो अब सेगमेंट दूसरा है, मुझे इसकी भी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए?
नहीं तो वो वो तो तैयार थे ना, तो बोले तुमको जो लिखना लिखो,
लिखो लेकिन मार्केटिंग करो, अच्छा।
मार्केटिंग में ही रहो। हाँ, तो फिर वो बाद में फिर मैं हितवाद ज्वाइन किया जब राज्य बनने के बाद, वो मैगजीन निकालने के बाद, तब मैं उसमें एक्चुअल रिपोर्टर बना।
ओके। अच्छा।
हाँ, इंग्लिश में, है ना, हितवाद में एज ए रिपोर्टर था मैं। तो तो मतलब कहने का तात्पर्य है कि आपको आपको हरफन मौला बनाया जा रहा था, है ना, ईश्वर के द्वारा, है ना, कि आप सब कुछ कर सकते हो।
हम्म हम्म हम्म। ईश्वर के द्वारा।
तो और तो उसमें फिर भास्कर में काम करने के बाद 96 में भास्कर में भी मेरा फ्रंट पेज में Cartoon छपता था, मेरा मतलब मेरा नाम पर्याप्त हो गया था, मतलब। और लोग भास्कर में मिलने आते थे और मैं बड़ा यंग था उस समय, और तो लोग ये सोच के आते थे कि वो बड़ा आदमी होगा, बुजुर्ग आदमी होगा, और, और आके मिलते थे, अरे आप Triambak Sharma हो?
हम्म हम्म बिल्कुल हाँ।
तो भाई मैं ही हूँ, क्या करूँ। <laughs> तो नहीं, हमको तो लगता था लगता था उसका मैं कुछ नहीं करता, क्योंकि उनको एक इमेज बना लेते हैं लोग कि रोज Cartoon छप रहा है इसका, तो तो इस तरीके से वो एक यात्रा हुई।
ओके।
फिर मैंने ये मैगज़ीन उन्नीस सौ छियानवे में, अब चूँकि आप मिडिल क्लास फैमिली के हैं, आपको रिस्क लेने के लिए आ, बैकग्राउंड नहीं है आपका, फादर भी नौकरी वाले हैं, तो एक वो जो था उसमें मेरे फादर ने और फैमिली ने सपोर्ट किया कि मेरे फादर ने कहा कि तुमको जो करना करो, क्योंकि छोटा भाई अब तक शायद बीएसपी की नौकरी में आ गया था, Bhilai स्टील प्लांट की।
जी।
तो एक घर में एक आधार था कि बैकअप प्लान था कि अगर कुछ नहीं होगा तो हाँ अपन कुछ और कर लेंगे।
बैकअप था, सपोर्ट था भाई।
तो मेरे फादर ने मेरे को कहा कि you are free and you you go, है ना, और डरने की ज़रूरत नहीं है, अपने पास है दो रोटी खाने के लिए रहेगी, कोई चिंता की बात नहीं है। तो फिर वो अपन ने मैगजीन शुरू की Cartoon Watch उन्नीस सौ छियानवे में, और हमको भी नहीं पता था कि हम 26 साल की यात्रा कर लेंगे। 25 साल हो गए हैं, छब्बीसवां साल चल रहा है। और तो ये ईश्वर की कृपा मैं मानता हूँ कि उनको जो कराना रहता है वो आपसे करा लेते हैं, जबकि आप खुद उतने डायनामिक भले ना हो, है ना, लेकिन अंदर से आपको फिर वो तैयार करते हैं, ऐसा मुझे लगता है।
बिल्कुल, जो Triambak जी ने जितनी बातें बताई उससे तो यही साबित होता है, और ये ऐसे सैकड़ों उदाहरण भी देखा गया है कि अगर आपकी, आपके अंदर किसी काम को करने का जज्बा है और अगर आपने, आपके अंदर कोई टैलेंट है और उसके प्रति आपका जुनून है, तो बोलते हैं ना कि अगर आप किसी चीज़ को सच्चे दिल से चाहते हैं तो पूरी कायनात उसे आप तक पहुंचाने में या आपको उस तक पहुंचाने में लग जाती है। तो Cartoon बनाना और कला के क्षेत्र में ये Triambak जी का जुनून था और इस जुनून को उन्होंने शिद्दत से निभाया और यकीनन परिवार के सपोर्ट के बिना बहुत सी चीज़ें अधूरी होती हैं और परिवार का जिस प्रकार से सपोर्ट मिला उसके कारण वो अपनी छब्बीस, छब्बीसवां साल है वो यात्रा सतत जारी है और आगे भी जारी रहेगी। Triambak जी, ये जो स्ट्रगल का फेज़ था इसमें यकीनन आपकी लाइन में मतलब दर्शक जानना चाहते हैं कि इसमें सोर्स ऑफ इनकम ठीक ठाक मतलब आपके संतुष्टि के मुताबिक मिली, क्योंकि भूखे पेट तो भजन होता नहीं है, घर का कितना जितना भी बैकअप हो, लेकिन क्या उसके हिसाब से जो आपकी अर्निंग्स थी वो वैसी रही या उसमें भी आपको स्ट्रगल करना पड़ा?
नहीं, ये तो बहुत स्ट्रगल का ही मार्ग था और सभी लोग चिंतित रहा करते थे। मेरे इतने शुभचिंतक हैं, परिवार के दूसरे सदस्य हैं, मामा वामा लोग, कि क्या काम कर रहे हैं, पता नहीं ये कब तक चलेगा और कैसे च, कैसे चलाएगा। तो चिंता सबको थी, लेकिन बोलते हैं जैसे आप बहुत सारी चीज़ें आपके जीन्स में होती हैं, तो हम लोग को मारवाड़ी ब्राह्मण बोला जाता था,
अच्छा।
तो हम लोग मारवाड़ी हैं, हम लोग ब्राह्मण, तो तो मारवाड़ी लोगों के अंदर शायद वो क्षमता होती है कि वो बचत करना या उसको सेव करना, कैसे कम खर्चे में काम चलाना, वो जानते हैं।
हम्म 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 वो इनबिल्ट टैलेंट होता है।
इनबिल्ट टैलेंट, उसको आप कंजूस भी बोल सकते हैं, जैसे कंजूस मारवाड़ी ऐसे जोक्स भी चलते हैं।
हाँ हाँ जी।
तो मैं उसको कंजूसी नहीं बोलूँगा, लेकिन उसको एक बचत बोलूँगा कि आपको व्यर्थ में पैसा खर्चा करना है से बचना चाहिए। जैसे आजकल लोन लेके लोग, तो मुझे लोन शुरू से पसंद नहीं था, और ईश्वर की दया से मैंने एक बार लोन ज़बरदस्ती मुझे दिया गया बैंक के द्वारा, क्योंकि मेरे वो परिचित थे, और मैं उसको छः महीने में पटा दिया, क्योंकि मुझे लोन पसंद नहीं है और उधार लेना पसंद नहीं है, भले ही मैं कम में जी लूँगा।
जी। अच्छा। अच्छा। पसंद ही नहीं। हम्म।
तो ये जो एक भाव है, एक भाव होता है कि लो और बेशर्मी से जियो और फिर घुमाते रहो लोगों को, तो वो हमारे अंदर वो संस्कार थे ही नहीं कि हम किसी का पैसा खा लें, उधार ले लें।
हम्म हम्म।
हम तो हमने शुरू से ही हमको कम में पता था कि कम में चलना है,
हम्म।
तो मैगज़ीन को कैसे चलाना है और कम में आपको कम में बम कैसे बनना है।
हम्म
क्योंकि Cartoon का काम भी वही है, भाई Cartoon छोटी सी चीज़ है, है ना, और कम में बम है, तो हम बहुत ज़्यादा संदेश देती है।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल। बहुत बड़ा संदेश देती है।
तो आज इंडिया टुडे अगर फुल पेज मेरे बारे में छापा है पच्चीस साल में होने पर, तो वो कम में बम के कारण ही हुआ ना।
और वो बहुत बड़ी उपलब्धि है।
हाँ, तो वैसे ही R.K.Laxman अगर Raipur आए हैं सपर सपत्निक, और मैं उनको एक हफ्ता Chhattisgarh घुमाया हूँ। अजीत जोगी मुख्यमंत्री थे, वो उनके हमारे चीफ गेस्ट थे। Dainik Bhaskar अखबार जो जिसमें मैंने काम किया, वो मेरा मीडिया पार्टनर था। मतलब ये बहुत ये मुश्किल काम है, लेकिन एक जब जज्बा आपके अंदर एक, जैसे मैं कुछ पुराने लोग मेरे को मिलते हैं तो बोलते हैं कि हमने तुम्हारे अंदर एक पागलपन देखा था, है ना, एक जुनून देखा था, तो हमें वो बड़ा अच्छा लगता था, तो जुनून।
वेरी नाइस बिल्कुल। हम्म।
तो जुनून का मतलब होता है कि फिर आप कुछ और नहीं सोचते हैं, फोकस्ड।
फोकस्ड।
तो मुझे जैसे प्रेम करना है तो मैं फोकस्ड हूँ प्रेम करने में, Cartoon है तो कला में मैं फोकस्ड हूँ।
हम्म हम्म
फिर मेरे को Cartoon ही भगवान है मेरे लिए, तो मैंने गणेश जी को Cartoon भगवान बनाया है।
हम्म। वाह।
तो गणेश जी एकमात्र ऐसे वो शोध किया मैंने उस पर, मतलब अपनी अपनी शोध कि सबसे पहले Cartoonist विश्व के कौन है?
अच्छा। हाँ हाँ।
भगवान शंकर,
हाँ हाँ।
क्योंकि उन्होंने गणेश जी बनाए।
गणेश जी बनाया वाह।
भाई आप एक आदमी का के धड़ पे हाथी का सिर कैसे लगा दोगे?
हाथी का
ये Cartoon में संभव है और वो अच्छा भी दिखे,
और अच्छा भी दिखे, बिल्कुल।
अच्छा भी लगे, और इतना अच्छा लगे कि हर काम में आप सबसे पहले उसी को लिख रखते हो।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
शादी हो, मुहूर्त हो, सब में है।
हर चीज प्रथम पूज्य है।
और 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 कैसे भी बना दो,
हाँ बिल्कुल।
कोई बुरा नहीं मानते, है ना। तो सबसे बड़े तो मेरे आराध्य कौन हुए? शंकर जी और गणेश जी, है ना।
जी गणेश
तो वो मैंने पूरा यूट्यूब में मैंने वो पूरा शोध को डाला है, हाँ, कि क्यों मैंने ये सोचा है कि गणेश जी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो अब उसके बाद उनका वाहन चूहा, मतलब कहीं लॉजिक है?
अच्छा। हम्म। हाँ बिल्कुल। <laughs> कोई लॉजिक नहीं।
कहीं कोई लॉजिक नहीं है, है ना।
हाथी का मतलब हाथी चूहा उनका वाहन है।
हाथी का सिर है और चूहा उसका वाहन है। तो ये Cartoon में संभव है, क्योंकि Cartoon में हम जो है पक्षियों को बोलते दिखाते हैं, जानवरों को मुस्कुराते दिखाते हैं, जानवर मुस्कुरा नहीं सकते, है ना। तो हम we are, हम भगवान की जो कृति है उससे आगे जा रहे हैं, जो भगवान ने किया। भगवान सबसे बड़ा
देखिए ये ये मैं टोकना चाहूँगा, ये वाकई मीन्स देखने के लिए बहुत सिंपल है, सुनने के लिए, लेकिन जब इससे आप इनकी Triambak जी की इस विश्लेषण को आप अपने जहन में उतारेंगे तो वाकई ये कितनी अद्भुत बात है कि ब्रह्मांड के प्रथम और सर्वश्रेष्ठ Cartoonist शंकर भगवान है, उन्होंने एक ऐसी कृति बनाई जो प्रथम पूज्य है और कोई भी ओकेजन हो आपको सबसे पहले पूजा तो गणेश जी की करनी है और उनका वाहन मूषक। सोचिए, वाकई वाकई ये एक दिलचस्प बात है जो कि दर्शकों को समझनी चाहिए। जी Triambak जी।
जी, तो Cartoon जो है वो भगव, मतलब भगवान से भी आगे, अपन भगवान से आगे नहीं मानते हैं, लेकिन जो हम सोचते हैं वो भगवान से भी आगे मान रहे हैं।
बिल्कुल।
तो वो मुझे आकर्षित किया और इसलिए फिर मैं इस फील्ड में ऐसा आता गया। और आज पूरे दे मैंने लंदन में, पेरिस में, सब जगह अपन ने Chhattisgarh के झंडे गाड़े हैं, है ना। और पूरे देश के Cartoonist का एक ये मंच है। Bala Saheb Thakre Cartoonist थे बहुत बड़े, और R.K.Laxman उनके मित्र थे, वो लोग साथ में ही फ्री प्रेस ज्वाइन किए थे। तो जब मैंने, मेरा जो कहना है कि मेरी सारी चीज़ें वाइब्रेशन से और आत्मिक रूप से जुड़ी हुई हैं।
हम्म।
जब मैंने पहला अंक निकाला था Cartoon Watch के पहले, अंक के भी पहले एक स्मारिका जैसा, बहुत ही ख़राब, मतलब क्योंकि हमें बिल्कुल अनुभव नहीं था उसका, और जिसके पास जाओ तो वो फिर आपको मूर्ख बनाता है शुरू में कि ऐसा नहीं, ऐसा ऐसा, और आप उसमें मूर्ख बनते हैं, हर बिजनेस में ऐसा होता है।
हम्म। हाँ। हाँ। वो अनुभव भी जरूरी होता है।
वो तो वो मैंने एक गांधी जी पर के 125वें साल पर वो एक मैं स्मारिका निकाली थी, पूरे देश के Cartoon मंगाए थे गांधी जी पर, और तो उसमें मैंने दो लोगों को प्रणाम किया था, एक ओशो और एक Bala Saheb Thakre.
और उसमें मैंने ओशो उस समय जा चुके थे, मैं उनसे नहीं मिल पाया व्यक्तिगत, उसका मुझे वो रहा बिल्कुल। और क्योंकि ओशो को मैं Cartoonist मानता था, क्योंकि वो शब्दों के Cartoonist थे, मतलब वो हर धर्म का से चीज़ें निकाल के रख दिए थे, जो अच्छी चीज़ें हैं निकाल निकाल के बुराई को हटा दिया था उन्होंने।
हम्म। हम्म।
और फिर दूसरा Bala Saheb Thakre तो Cartoonist थे ही, तो लेकिन Bala Saheb Thakre मुझे इसलिए अच्छे लगते हैं क्योंकि उन्होंने बताया कि Cartoonist जो है वो न सिर्फ अखबार चला सकता है, न सिर्फ magazine चला सकता है, अपितु तो सरकार भी चला सकता है।
हम्म। हाँ,
ठीक है, तो मुझे लगता है कि एक दिन मुझे भी ईश्वर वो मौका देगा।
बहुत शानदार।
तो मैंने उनको प्रणाम किया था दो उन्नीस सौ छियानवे में, और वो प्रणाम का जो वाइब्रेशन है उसका रिफ्लेक्शन कब मिला मुझे, जब 2012 में मैं उनसे मिलने पहुंचा। कितने साल बाद?
छियानवे के बाद बारह में, वाह, मतलब लगभग सोलह साल बाद,
2012 में। 2012 में मैं उनसे समय उनसे समय मांगा और यहाँ से उन्होंने, उनके पीए ने बोला कि हम आप तो Raipur में इतना दूर हैं, तो बोला आप एक दिन पहले बता दें, मैं फ़्लाइट से आ जाऊंगा और मुझे मिलना है। और फिर उन्होंने, उनका मैसेज आया, फिर मैं मिलने गया, हम डेढ़ घंटा बैठे।
बहुत बड़ी बात, वाह।
हाँ, Bala Saheb Thakre डेढ़ घंटा मेरे साथ बात किए और उनकी जो मेमोरी, आपको आश्चर्य होगा कि और सात महीने बाद वो मरने वाले थे।
हम्म।
आफ्टर सेवन मंथ्स उनकी ही डाइड, है ना, ये तो हमको नहीं पता था, उम्र इतनी थी मतलब। तो वो अपने पीए को बोले कि फलाने, आपको याद होगा कि पहले अपन फ़ोटो खींचते थे, रील का ज़माना था, तो डेवलप कराने जाते थे, तो वो फ़ोटो के साथ एक छोटा सा एल्बम देता था फ्री में डालने के लिए, है ना, फ़ोटो डालने के लिए।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ। हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, उसमें अंदर, हाँ। हम्म।
तो वैसा एक एल्बम था उनके पास जिसमें उन्होंने पेपर कटिंग्स रखी थी और उसमें ऊपर में ही Triambak लिखा था।
ओके।
एक कोई गांधी जी का Cartoon, तो किसी और कोई व्यक्ति था, कोई और Triambak था, तो वो फ्री प्रेस में छपा था।
वो वो दूसरे Triambak थे। अच्छा। ओ।
वो जब उस समय फ्री प्रेस में थे तब उस आदमी की याददाश्त देखो आप।
ओके।
तो पीए वो लेके आया और, है ना, और फिर मुझे वो दिखाया कि तुम्हारे नाम, उनकी आवाज़ थोड़ी बड़ी थी ना, तुम्हारे नाम का आदमी हमारे फ्री प्रेस में ये Cartoon भेजा था, ये छपा था, तो, तो मेरे को याद आया तुम्हारा नाम का है, तुम्हारा तो नहीं है, तुम्हारा नहीं है, मेरा नहीं है। <clears throat> तो वो जो मतलब मेरा जो कहना है कि जो आत्मिक जो संबंध होता है, मतलब हम कभी नहीं मिले, ना ही मैंने किसी से फ़ोन कराया कि मुझे Bala Saheb Thakre से मिलना है, कि डॉक्टर रमन सिंह जी को फ़ोन बोल रहे हैं कि आप फ़ोन कर दीजिए।
हम्म। बिल्कुल। नहीं। हाँ। हम्म हम्म। आपने डायरेक्ट कांटेक्ट किया और बस।
डायरेक्ट कांटेक्ट किया और डायरेक्ट, और उसके बाद आ, मैंने उनको बोला कि मुझे आपका सम्मान करना है। हमने एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड शुरू किया था 2003 में, जिसमें R.K.Laxman आए थे, Raipur.
अच्छा। जी जी।
तो मैंने कार्टूनिस्टों को Raipur बुलाना शुरू किया। मैंने बताया बचपन में जो हीरो थे मेरे, फिर मैंने उनको ढूंढा, है ना, लोटपोट वाले या चाचा चौधरी को बुला, उनको बुलाया, Pran साहब को, मधु मुस्कान के एच एम सुदन अभी भी हैं वो, उनको बुलाया, जो डैडी जो जो बनाते थे, है ना, डैडी जो जो, है ना, वो बनाते थे, उनको बुलाया, उनका सम्मान।
जी। हाँ हाँ हाँ। हाँ जी।
तो सब यहाँ के जो मुख्यमंत्री जो भी होते थे, चाहे अपने जोगी जी से लेकर रमन सिंह जी तक, वो या गवर्नर, वही लोग उनका सम्मान करते थे। तो ये मैंने एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड का एक सिलसिला शुरू किया, लोगों को बुला, Abid Surti जी को बुलाया, जो Cartoon को डब्बू जी बनाते थे, है ना।
जी जी।
तो इस तरीके से मैंने सभी कार्टूनिस्टों को बुलाना शुरू किया। लेकिन वही फिर डॉक्टर कलाम साहब जो थे, अब्दुल कलाम साहब, उनसे मेरा संबंध बना।
जी जी। हम्म।
तो मैं चाहता था कि वो भी चीफ गेस्ट बने Cartoon फेस्टिवल में।
हम्म। उस समय वो राष्ट्रपति थे?
नहीं, राष्ट्रपति के बाद, राष्ट्रपति से उतरने के बाद, मुझे तो राष्ट्रपति से ऊपर ही लगते हैं वो, है ना।
अच्छा। जी वो तो
हाँ, तो, तो उन, उनसे मैं मुलाकात किया Raipur में, जब वहाँ राजभवन आए, सब परिवार मिला मैं, और वो Cartoon को बहुत पसंद करते थे।
जी।
तो उन्होंने कहा कि Triambak आप जो है दिल्ली में प्रोग्राम कर लो तो मेरे लिए आसानी रहेगी, Raipur करोगे तो फिर छः महीने टल जाएगा।
हाँ।
तो this way हम लोग Cartoon फेस्टिवल को राज्य के बाहर ले गए, ठीक है।
अरे वाह।
पहला दिल्ली में प्रोग्राम, दिल्ली में प्रोग्राम हुआ, चीफ गेस्ट कौन?
पहला बात।
डॉक्टर अब्दुल कलाम।
वाह।
तो फिर मैंने पांच कार्टूनिस्टों का सम्मान करवाया, क्योंकि मुझे पता था कलाम साहब बार बार नहीं मिलेंगे, तो मैंने पांच लोग को लाभान्वित हो जाए, उनको सम्मान मिल जाए।
हम्म। जी।
एक डेढ़ घंटा वो प्रोग्राम में हमारे रहे चीफ गेस्ट, उनका पूरा और खूब तारीफ़ की उन्होंने। मेरे फादर को मैंने उसमें बिठाया साथ में, तो मेरे फादर को उस दिन लगा कि हाँ मेरे बेटे ने कुछ महत्वपूर्ण किया है,
हासिल किया है, अचीव किया है, बहुत बिल्कुल।
है ना। मतलब यहाँ तो मुख्यमंत्री वगैरह के साथ बैठने में मेरा फादर खुद ही बड़े संपर्क वाले थे, तो उनको उतना वो नहीं लगता था, क्योंकि ये तो ठीक है, हाँ ये तो रमन सिंह जी हैं, अच्छा वो विघ्नहरण जी का तो बेटा है, है ना, हाँ, बृजमोहन, बृजमोहन अग्रवाल जी और रामजी लाल जी का तो बेटा है, रामजी लाल जी के साथ मैं बैठता था।
जी। हाँ।
मतलब उनका जो, उनको मतलब कोई बड़ी उपलब्धि नहीं लगती थी, है ना।
बहुत ज्यादा उत्साह नहीं था। हाँ।
हमारे लिए उपलब्धि थी कि हम मुख्यमंत्री या बृजमोहन अग्रवाल या रम, है ना, अजीत जोगी जी के साथ वो कर रहे हैं।
मुख्यमंत्री, हाँ।
तो उनके लिए, पिताजी के लिए वो नहीं था, मतलब पिताजी बहुत कट, भाई मेरे, मैं कठिन हूँ तो मेरे पिताजी और कठिन होंगे ना, है ना।
बिल्कुल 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 होना ही।
तो हाँ, तो जब वो कलाम साहब के बाजू में उनको जब मैंने बिठाया, और कलाम साहब ने उन, उनके your son is very nice person, वो वेरी गुड his work, तो उनको लगा कि हाँ ही, ही हैज़ अचीव समथिंग। तो वो एक 2011 में हमने किया। अब मुझे वो राह मिल गई, दिल्ली कर लिया हमने, अब नेक्स्ट बॉम्बे, मुंबई। तब मैं बारह में उनके पास पहुंचा, Bala Saheb Thakre के पास। और इंडिया टुडे ने लिखा, हमने नहीं दिया था इंडिया टुडे को, इंडिया टुडे के इंग्लिश और हिंदी दोनों में उसका वो हमारे पास कटिंग भी है, लिखा कि the only honour, मतलब हमारे प्रोग्राम के पहले छाप दिया था उसने कि ये एकमात्र अवार्ड होगा होगा जो Bala Saheb Thakre एक्सेप्ट करेंगे और वो Cartoon Watch का होगा और वो फलाने तारीख को होने वाला है मुंबई में।
हाँ।
तो उनके कैरिकेचर के साथ छपा था। क्योंकि उनको जाके भाई इतना बड़े व्यक्ति को वो उन्होंने ना पद्मश्री ली, ना पद्म भूषण लिया, ना उन्होंने सीएम का पद लिया, उन्होंने सीएम बनाया।
बिल्कुल हाँ। हाँ। बनाया बिल्कुल।
है ना? वो चाहते तो बन जाते जैसे हाँ जैसे उद्धव ठाकरे बन गए, वो तो कभी बन सकते थे, है ना?
उनकी तो पहले गवर्नमेंट थी। बिल्कुल बिल्कुल। कभी भी।
लेकिन वो वो रिमोट से सरकार चलाते थे, है ना?
जी जी।
वो ये सब मतलब उनके लिए तुच्छ चीज़ें थी, है ना? लेकिन जब Cartoon Watch की बात आई और मैंने उनको, मैं डरते डरते गया था कि भाई अपन बहुत बड़ी मैगजीन तो है नहीं, अपन एक सामान्य सा काम कर रहे हैं और Bala Saheb Thakre को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देना है। और Bala Saheb Thakre का जो रुतबा था उस समय, है ना, अलग और तो अपन एक डरते हुए गए थे उनके पास कि मान लो अपन ने कहा कि हम आपका सम्मान करना चाहते हैं और उन्होंने कहा हाँ काय का सम्मान?
अलग हो रहा था <laughs> बिल्कुल।
मैं ऐसा कर दिया तो हाँ ये सब मुझे पसंद नहीं है, ऐसा बोल देते तो ख़त्म हो जाता।
और ये एक्सपेक्टेड था। हाँ।
लेकिन जब मैंने उनको दिखाया R.K.Laxman की फ़ोटोग्राफ, कलाम साहब का वह सब लेके गया था, देन ही वाज कन्विंस्ड. तो मैं उनसे डरते डरते पूछा कि सर मैं आपका भी सम्मान ऐसा करना चाहता हूँ। तो वो जो पॉइंट था, वो क्षण, एक मिनट, एक सेकंड का, दो सेकंड का जो मौन था, वो एक, और उनके उन्होंने कहा कब करना है, <laughs> कब करना है?
वाह।
तो तो तो,
बहुत बड़ा मतलब आ, आपको तो अंदर मतलब कोई एक्सप्रेशन होगा ही नहीं आपके सामने।
तो वो जो खुशी, मतलब मुझे लगा कि उस दिन तो मैं, मतलब मुझे, मैं विश्व का सबसे बड़ा व्यक्ति हूँ, ऐसा मुझे लग रहा था, है ना।
बहुत बहुत शानदार।
और कब करना है, फिर मैंने उनको कहा कि क्योंकि मार्च में गया था और उनतीस अप्रैल जो है ना, जो जोगी जी का जन्मदिन भी है, अधिकतर मेरी चीज़ें जो बड़ी बड़ी हुई हैं उनतीस अप्रैल को हुई।
जी जी जी।
जैसे लंदन में प्रदर्शनी उनतीस अप्रैल को हुई और कलाम साहब का जो प्रोग्राम हुआ उनतीस अप्रैल को हुआ।
वाह।
तो मुझे लगा कि यार ये सीक्वेंस बैठ रहा है और मार्च मार्च में है अपन, अगले महीने है, तो मैंने उनको बोला उनतीस अप्रैल मेरे को थोड़ी सूट कर रही है डेट, क्योंकि लगातार चीज़ें उसमें अच्छी हुई हैं।
उनके सब पहले
तो उनका ठीक है, तो डायरी मंगाई उन्होंने, बोले कहाँ करना है, तो मैं बोला कि उनके उनके फ्लोर मातोश्री में ही नीचे हॉल था, तो हालांकि बड़ा हॉल नहीं है वो।
अच्छा। हाँ हाँ। जी।
तो तो उन्होंने पूछा कि कितने लोगों को बुलाएंगे, तो बोला दो तीन सौ लोग को। तो कटाक्ष करने वाले व्यक्ति हैं, कम नहीं है, इतने लोग नहीं आ सकते, नीचे आप देख लो, जितने आ सकते हैं उतने ही बुलाओ।
हाँ हाँ हाँ। हम्म, नहीं बोला।
नीचे तो दो दिन से नहीं आ सकते।
और वो बाहर जा नहीं सकते।
<laughs> हाँ, है ना, नहीं बाहर में ले आना भी नहीं चाहता था क्योंकि मैं वो रिस्क लेना नहीं चाहता था।
हाँ, हाँ, बहुत रिस्की था बिल्कुल।
तो मैं बोला बाहर अगर होटल में बुलाए अपन, उनकी तबीयत खराब हो गई तो
हाँ, तबीयत का, प्रशासन की तबीयत खराब हो जाती।
नहीं, वही बोला, <laughs> वही बोला। तो मैं बोला कि भाई ऊपर से लेके नीचे घर में ही आना है, है ना।
बस, हाँ।
तो, तो उस, वो तैयारी हो गई और फिर उन्होंने मुझे बहुत सारी Cartoon की हमारी बातें हुई। उन्होंने डेविड लो को फॉलो करते थे लोग, R.K.Laxman और Bala Saheb Thakre. अगर आप दोनों का Cartoon देखेंगे और नीचे सिग्नेचर नहीं रहेगा तो आप पहचान नहीं पाएंगे कौन सा किसका है, क्योंकि स्टाइल सेम है।
हम्म, ओके, बिल्कुल बिल्कुल,
वो डेविड लो को फॉलो करते थे, तो डेविड लो को बहुत मानते थे वो। तो उद्धव ठाकरे लंदन गए थे बीच में, तो वो डेविड लो का ओरिजिनल Cartoon लाए थे, तो वो उन्होंने ऐसा कुर्सी में रख के दिखा, बुलवाया और दिखाया मेरे को कि डेविड लो का Cartoon है, है ना।
ओके, बहुत शानदार,
इस तरीके से फिर पूरी हमारी बातें हुई और मतलब वो मेरे लिए बड़ा, ये दो जो अनुभव थे, कलाम साहब वाले और Bala Saheb Thakre वाले, इन्होंने इसने, इसने मुझे बहुत आत्मिक रूप से संतुष्ट किया, मतलब।
यादगार रहे एकदम। जी।
हाँ, तो और फिर चलता रहा, अब ये सिलसिला चल ही रहा है। हम पुणे में किया, हैदराबाद में किया, चेन्नई में किया, है ना। अभी अपने ये जो पच्चीसवां साल का हमने जो बनाया Raipur में, अब पच-, Cartoon Watch के पच्चीस साल हो रहे हैं, हो गए।
हम्म,
अब उसका Cartoon फेस्टिवल करना था,
हम्म,
तो मुझे लगा कि अब सब तो हम कर चुके थे, Raipur में कितने बार प्रोग्राम कर चुके थे, तो क्या नया किया जाए।
हम्म,
तो फिर मैं राज्यपाल जो मैडम है अभी अनुसुईया जी, उनके पास गया।
जी,
उसी समय इंडिया टुडे ने छापा भी था एक फुल पेज हमारे बारे में। तो मैं उनके पास गया, उनको दिखाया कि भाई ऐसा ऐसा है, मैं चाहता हूँ कि ये प्रोग्राम हम राजभवन में करें।
हम्म,
और ईश्वर की कृपा देखो कि राजभवन में अभी तक कोई प्राइवेट कार्यक्रम नहीं हुआ, दरबार हॉल में, वो जहाँ शपथ लेते हैं।
नहीं हुआ, बिल्कुल जी,
मैं मैडम ने कहा ठीक है, पच्चीसवां साल का कार्यक्रम है ये तुम्हारा, तो राज्य बने पच्चीस साल नहीं हुआ है, है ना, तुम मतलब हाँ तुम तो राज्य से बड़े हो उम्र में, है ना।
नहीं हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल, बड़ा अचीवमेंट
तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल दरबार हॉल में। तो वहाँ के अधिकारी लोग जो हैं वो उसमें आ गए कि ये प्रोग्राम कैसे होगा, है ना, डाय उसमें कैसे होगा, कोई वहाँ पर इतना गंभीर होता है सब मामला, सब गंभीर रहते हैं ऐसे, है ना।
बिल्कुल जी जी बिल्कुल, हाँ, प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल की बात।
तो और हमारा काम गंभीर वाला है नहीं। तो फिर मैंने उन लोगों को समझाया कि हम कलाम साहब के साथ प्रोग्राम कर, अधिकारियों को, मैडम को तो एक बार में उन्होंने हाँ कर दिया, बात खत्म हो गई थी। अब वो उन लोगों अधिकारियों को कन्विंस किया कि भाई आप गरिमा का बिल्कुल चिंता न करें, हम बहुत गरिमापूर्ण ही काम कर रहे हैं शुरू से, क्योंकि Cartoon को लेकर हमने आज तक कोई न्यूसेंस क्रिएट नहीं किया।
हम्म,
मतलब Cartoon से लोग डरते थे कि, है ना। फ्रांस में जहाँ मैं पेरिस गया था, वहाँ तो आतंकवादियों ने गोली चलाई थी, वहाँ जो मैगजीन निकलती है शार्ली एब्दो, उसके ऑफिस में जाके गोलियाँ मारी थी, नौ Cartoonist मरे थे और तीन सिक्योरिटी वाले थे वहाँ के।
जी जी,
तो हम ऐसा कोई काम, मैं वहाँ फ्रांस भी गया था तो वहाँ भी मैंने यही बोला, छत्तीस देशों के लोग आए थे वहाँ, वहाँ सबके पास वो अनुवाद वाला वो ट्रांसलेटर वो था इक्विपमेंट, अपनी अपनी भाषा में बोल रहे थे लेकिन हमको इंग्लिश में सुनाई दे रहा था।
हम्म, ट्रांसलेटर।
तो वैसे ही मैंने भी वहाँ इंग्लिश में बोला उन लोगों को कि Cartoonist को वो काम नहीं करना चाहिए जो कि कोई गोली मारने आ जाए। हमारा काम हंसाना है, मुस्कुराना है, है ना। मतलब हम किसी को ऐसा हर्ट ना करें कि वो इतना हर्ट हो जाए, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम उसको मैसेज देना, हमें मैसेज देना है कि वो उसको समझ में आए कि यार बात तो सही कर रहा है, है ना, बात तो सही कर रहा है, ऐसा समझ में आ जाए उसको।
मैसेज देना है कम शब्दों में। जी। बिल्कुल।
लेकिन मुझे एक्टिविस्ट की तरह अगर आप काम करेंगे तो Cartoonist और एक्टिविस्ट में अंतर होना चाहिए, है ना।
हाँ। अंतर होना चाहिए, बिल्कुल।
तो वो जो Cartoonist जो एक्टिविस्ट बन जाते हैं वो खतरे में पड़ जाते हैं, क्योंकि फिर वो सीधा एक ही मार्ग पे चलते हैं, या तो एंटी मोदी हो जाएंगे या एंटी कांग्रेस हो जाएंगे या एंटी, है ना, इस्लाम हो जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। हम्म।
तो वो एंटी इस्लाम हो गए थे।
जी। हम्म।
तो उस चीज़ को और अलग ढंग से समझाया जा सकता था, लेकिन आपने उनको प्रोवोक किया, है ना।
बिल्कुल।
अब भाई ये तो व्यवहार की बात है, मैं अगर आपसे इज्जत से बात कर रहा हूँ तो आप मुझसे इज्जत से बात करेंगे, मैं आपको गाली दूंगा तो आप एक दो बार अवॉइड करेंगे, तीसरी बार आपको आप भी देंगे, तो व्यवहार हुआ ना।
जी। जी।
तो वैसे ही हर कला में, हर चीज़ में हमको वैसे व्यवहार बनाया बनाना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए।
तो फ्रांस में भी जाके मैंने वही उन लोगों को बताया कि अगर आपको किसी व्यक्ति को नंग, नंगा दिखाना है
हम्म।
तो अगर आपने नंगा ही बना दिया तो क्या मतलब हुआ?
हम्म। बचा ही नहीं कुछ।
आप उसको कपड़े पहने हुए आप उसकी नग्नता दिख-, दिखा दो, तब वो असली Cartoonist हुआ, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। करेक्ट।
तो Cartoonist जो है वो एक इशारा करता है, एक स्टाइल से बात कहता है, है ना, जिसमें उसको मज़ा भी आता है और कुछ इमेजिन करता है वो।
हम्म। जी जी। हाँ। हाँ, बिल्कुल।
अब इमेजिनेशन के लिए वो छोड़ोगे ही नहीं आ, तो क्या बचेगा, है ना।
हाँ, तो फिर तो बचेगा ही। और उसमें वो भाव भी नहीं दिखेंगे।
हाँ हाँ, जैसे मैंने वो बहुत पहले एक धर्म का पुराना Cartoon देखा था जिसमें वो बीच में जाते रहती है ना महिलाएं, बीच में जो बिकनी पहनी हुई, बिकनी पहनी हुई, तो वहाँ वो दो लोग लेटे हुए हैं और वो बोल रहे हैं कि क्या इन लोगों को हमारी इमेजिनेशन पे जरा भी भरोसा नहीं है।
हम्म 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 हम्म। सी बीच पे, यस।
<laughs> सोचो, है ना।
ओके। <laughs>
<laughs> तो, तो ये जो, तो इस तरह से फिर मैंने और पुराने Cartoon, हाँ, अब जो अपन जिस बात पे और आना चाहिए वो है कि मैंने देखा कि कार्टूनिस्टों का बहुत ज़्यादा इति-, इतिहास भारत में बन नहीं पाया या उसका कोई किसी ने अच्छे से संग्रहण नहीं किया।
जी। हम्म। जी।
बहुत अलग-अलग लेवल पे हुए हैं, मराठी Cartoonist अलग हैं, केरल के अलग हैं। और तो फिर मैंने शंकर वीकली के पुराने अंक ढूंढे तो मुझे इतनी, इतने सारे अंक थप्पी जो मुझे मिली है वो बनारस से मिली, है ना।
जी। अरे
बनारस में Cartoonist हैं विनय कुल, तो वो भी मेरा फेसबुक में देखते रहते थे काम वाम, उनका मैं सब अभी सम्मान नहीं कर पाया, उनका सम्मान भी करना है।
अच्छा।
तो वो उनका फिर मैसेज आया फेसबुक में कि भाई मेरे पास शंकर वीकली का पूरा जखीरा पड़ा है और मेरे को पता है कि मेरे बाद मेरे बच्चे इसको रद्दी में भेज देंगे, तो मैं चाहता हूँ कि ये सही हाथों में चला जाए, तो तुम चाहो तो खाली, लेकिन तुमको उसके लिए आना पड़ेगा बनारस, खाली ब्रीफकेस लेके आओ और <laughs> भर के ले जाओ।
ओह, बहुत शानदार।
तो फिर मैं बनारस गया, उस माता पिता को भी साथ में ले गया था, इसी बहाने घूमना हो जाएगा। और फिर मैं खाली ब्रीफकेस सही में लेकर गया था क्योंकि वो उसको लेके आना था। और वो सब कागज़ ऐसे हैं कि ऐसे मोड़ेंगे आप तो कागज़ फट फट जाएगा, इतना पुराने हैं, 1950 के, है ना।
हम्म, इतनी पुराने। हाँ,
तो अब उसमें से फिर मैं कुछ Cartoon ऐसे निकाल रहा हूँ, उसका मैंने म्यूज़ियम बनाया।
अरे वाह।
पहले मैं सोचा था कि म्यूज़ियम के लिए मैं सरकार को बोलता था कि मुझे जगह दे दो, बिल्डिंग दे दो, लेकिन सरकार तो सरकारी होती है, वो अपने हिसाब से ही चलती है, तो मुझे कोई जगह नहीं मिली। तो अब हम लोग सब चीज़ इमेजिनेशन में कर लेते हैं।
हम्म,
तो अब वो मुझे लगा कि अब तो समय आ गया गूगल वाला, यूट्यूब वाला, जिसमें आप पूरे विश्व को दिखा सकते हैं, जिसमें मैं, तो मैंने ऑनलाइन Cartoon म्यूज़ियम बना दिया।
हम्म, ई म्यूजियम,
हाँ, मतलब यूट्यूब में आप म्यूज़ियम की बिल्डिंग है, आप जाएंगे उसमें, आप जैसे घुसते हैं म्यूज़ियम में, पूरी बिल्डिंग दिखेगी आपको, फिर आप अंदर गेट खुल रहा है, अंदर जा रहे हैं, फिर आप पूरा लाइन से एग्जीबिशन लगी हुई है, फिर लिफ्ट से आप ऊपर जा रहे हैं, हाँ वॉक थ्रू, लिफ्ट से ऊपर जा रहे हैं और फिर पूरा देख के, है ना।
पूरा वॉक थ्रू बना दिया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो ये चीज़ मैंने फ्रांस में दिखाई, कि फ्रांस में सबसे बड़ी जो लाइब्रेरी है, वहाँ की जो नेशनल लाइब्रेरी, वहाँ हम लोग को ले गए थे।
हम्म,
तो वहाँ पर एक पूरा वो है डिपार्टमेंट ऑफ म्यूज़ियम, तो वहाँ लोगों ने हमको बताया कि हम कैसे चीज़ों को संग्रहित करते हैं, उसमें क्या केमिकल लगाते हैं कागज़ में, ये वो। तो मैंने उनको ये प्रेजेंटेशन दिखाया, तो बोले ये तो हमको आइडिया ही नहीं आया, ये तो हमको आइडिया ही नहीं है।
अवाक रह गए होंगे वो लोग।
बोला कि भाई आपका कागज़ देखने मैं कहाँ से आऊँगा इंडिया से, है ना, मैं इंडिया से कहाँ आपका कागज़ देखने आऊँगा।
बिल्कुल, हाँ।
अब उस समय तो कोरोना काल नहीं आया था, उसके बाद कोरोना काल आया, 19 में गया था मैं।
हम्म, हम्म। नहीं भी आता तो आ, वहां आना जाना कितना एक्सपेंसिव है।
इंडिया में भी अगर मैं Raipur में बना दूँ तो दिल्ली बम्बे वाला थोड़ी आ पाएगा, है, वो उतना पैसा खर्च करके आना थोड़ी आएगा देखने।
कैसे आ पाएगा?
तो उन्होंने कहा ये आइडिया तो बहुत अच्छा लगा, तो मैं, और बहुत तारीफ हुई उसकी। बोला भी कोई भी देख सकता है, एनीबडी, है ना, तो Across the world.
Across the world.
और वो छत्तीस, बत्तीस या छत्तीस Cartoon के एक एक म्यूजियम है, तो अलग अलग म्यूजियम हमने, जैसे R.K.Laxman का अलग म्यूजियम है ना, Bala Saheb Thakre का अलग म्यूजियम, मैं ऐसा बनाते जा रहा हूँ और चलता जा रहा है।
Okay, हाँ, ग्रेट।
हम इवेंट का म्यूजियम, जैसे हमारे Cartoon फेस्टिवल का म्यूजियम, फोटो का म्यूजियम बना दिया हमने, उसमें डाल दिया कि आप उसको देख लो। तो ये एक तो ऐस मतलब कुछ नया करना,
हम्म,
मैं मेरे जीवन में का मतलब वही कि या तो आप कुछ नया करिए। जैसे आप एक जो आप अंत में प्रश्न पूछते हैं, मैंने आपके देखा है, उसका जवाब मैं पहले देता हूँ कि आप जो काम कर रहे हैं, ये काम मैंने
जी,
दस साल पहले सोचा था।
अच्छा।
कौन सा काम? साक्षात्कार लेने वालों का साक्षात्कार,
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
है ना।
बिल्कुल।
मतलब मेरा, आप तो सबका ले रहे हैं, लेकिन मेरा क्या, मैंने क्या सोचा था कि जो संपादक है, जो रिपोर्टर है, जो फोटोग्राफर है, Cartoonist है, ये सब मीडिया के लोग हैं, है ना।
हाँ। बिल्कुल।
वो लोग दूसरों का साक्षात्कार लेते हैं, उनका कोई नहीं लेता।
हम्म।
तो साक्षात्कार लेने वालों का साक्षात्कार, तो ये आप किसी और किसी के साथ, न्यूज़पेपर वालों के साथ, संपादक के साथ मिलें या उनका लें, तो आप ये कोट कर सकते हैं कि आप साक्षात्कार लेने वालों का साक्षात्कार करें।
बिल्कुल।
तो ये
जी बिल्कुल। ये हमने जब हिमांशु द्विवेदी जी का लिया, शिरीष मिश्रा जी का लिया, उचित शर्मा जी, आर के गांधी जी, और अभी कुछ दिन पहले मनोज सिंह बघेल जी का, और जो पत्रकारिता के यहाँ लीजेंड रहे रमेश नैयर जी का, और अब आपका, तो ये ये वाकई जो आप बोल रहे हैं ना, ये उन, उन्होंने फील उस समय किया जब मैं ये बोला हूँ कि आम तौर पे इन्हें देखा गया है साक्षात्कार लेते हुए। जैसे श्री जी ने बताया कि मैं आ, मेरा जिंदगी का सबसे अच्छा साक्षात्कार साक्षात्कार हुआ राहुल गांधी का जब मैं Interview लिया, तो जब वो उनका Interview मैं ले रहा था तो वो अलग ही अपनी दुनिया में खो गए थे। मीन्स जैसे हम लोग बात कर रहे हैं, कैमरे पे ध्यान नहीं है, वो अपने अतीत में चले गए और उन्होंने बहुत सारे अनुभव बताए। तो आपने एकदम सही कहा कि जो साक्षात्कार लेते हैं उनका भी साक्षात्कार लेना जरूरी है, क्योंकि उनकी भी एक स्टोरी होती है।
हाँ, तो ये काम मैंने सोचा था, लेकिन फिर वो हो नहीं पाया। तो अच्छा है कि आप कर रहे हैं। तो वैसे ही मैं हर चीज़ में कुछ नया करना चाहता हूँ और पॉजिटिव करना चाहता हूँ, क्योंकि नेगेटिव करना बड़ा आसान है। जैसे हम 25 साल 26 साल हो गए, हम हमने कोई ऐसा काम नहीं किया कि हमारे ऊपर कोई केस करे, हमारे ऊपर कोई आरोप लगाए, है ना, कि आप किसी एक पार्टी के हो, बायस्ड हो, है ना।
जी।
मतलब पूरे देश के Cartoonist आज इस पत्रिका से जुड़े हुए हैं।
बहुत
इसलिए Abid Surti ने जो Cartoonist मुंबई में है अभी, और अभी भी मतलब वो लिखते भी हैं, बढ़िया अच्छा काम कर रहे हैं इस उम्र के बाद भी। तो वो भी उन्होंने मुझे कहा कि यार तुम्हारी मैगजीन देख के ये लगता नहीं है कि तुम किसी से, किसी पार्टी से बायस्ड हो, है ना, तुम दोनों की अच्छे से आप खबर लेते हो।
बहुत बढ़िया। और यही बड़ा कॉम्प्लीमेंट होता है।
हाँ, यही तो वो चीज़ हमने मेंटेन करी है। और फिर हमने Cartoon प्रतियोगिताएं की नेशनल लेवल पे। पहले हिंदुस्तान टाइम्स में Cartoon प्रतियोगिता होती थी, फिर वो बंद हो गई। पूरे देश में Cartoon की कोई प्रतियोगिता नहीं होती थी। भाई कोई नया, अभी क्या होता है, कई लोग के अंदर ये टैलेंट है।
हम्म।
जैसे यहाँ डॉक्टर जयेश कावड़िया हैं, है ना, बच्चों के डॉक्टर, वो Cartoon बनाते हैं।
अच्छा।
हाँ, उनके अंदर कमेंट और वो सब है, है ना। तो अब वो उनके पास जाकर मैंने बोला कि भाई और बनाओ, है ना। वैसे और जो लोग हैं जो कम बनाते हैं, है ना, या Cartoon, क्योंकि इसमें ब्रेड बटर ज़्यादा है नहीं, अच्छा हाथ होने के बावजूद आपको काम नहीं मिलता, तो मैं नई पीढ़ी को ये कहता हूँ कि पहले आप अपना रोजी रोजी रोटी का जुगाड़ देखो, फिर इसको शौक के रूप में रखो, तो फिर आनंद आनंद है।
जी।
और या तो फिर इतना अच्छा अपना हाथ हो कि आपका काम ऐसे मिलने लग जाए।
हम्म।
कुछ कार्टूनिस्टों का है वो जो अच्छा चल रहा है, लेकिन सबका वो नहीं हो सकता।
तो आपको भी लगता है कि जो आपने मंजिल जिस जो आपका एम्बिशन था, आपने तो अब्दुल कलाम साहब के साथ सौजन्य में आप आपने अवार्ड फंक्शन किया, फिर आपने बाला साहब the great Bala Saheb Thackeray के साथ, क्योंकि मेरे भी कुछ पल है पल है उनके साथ काम किए हुए, तो वो भी मैं भूल नहीं सकता हूँ। तो उससे आपने जब बात बताई तो मुझे बड़ा अच्छा लगा, और वो उस औरा के व्यक्ति थे। फिर आप राज्यपाल महोदया वाला एक प्रोग्राम बता रहे थे, उसके बाद क्या हुआ?
हाँ हाँ, तो राज्यपाल महोदय वाला प्रोग्राम इतना शानदार हुआ दरबार हॉल में, <clears throat> और विधानसभा अध्यक्ष जो है महेंद्र जी थे उसमें, बृजमोहन अग्रवाल जी थे, डॉक्टर हिमांशु द्विवेदी थे और मैं था, हम पांच लोग डायस में थे। और वहाँ लिमिटेड लोग को बुलाना था क्योंकि कोरोना काल अभी अभी तो सौ सौ लोगों की वो अनुमति थी। तो मुझे उसमें बहुत मुश्किल से कई मेरे मित्र लोग नाराज़ भी हुए कि हमको नहीं बुलाया गया, लेकिन अब वो उसमें लिमिटेशन थी।
तो क्या कर
तो फिर मैंने राज्य के दो तीन कार्टूनिस्टों का सम्मान करवाया उसमें, है ना, उसमें भागवत साहू है, सागर है, है ना, और एक फिर मैंने सोचा कि अब Cartoonist तो कम है तो आर्टिस्ट लोगों को भी अब अपने को जोड़ना ही होगा। तो संघर्ष यदु करके बहुत अच्छा आर्टिस्ट है, तो उसको उसका मैंने सम्मान करवाया, क्योंकि अब राज्य में हो रहा है तो राज्य के लोगों का सम्मान हो रहा है। तो पहली बार मैंने राज्य के कार्टूनिस्टों का सम्मान किया, क्योंकि अभी तक अपन बाहर के लोग का ही करते थे।
सम्मान
तो राज दरबार हॉल में उनके परिवार वालों को बुलाया, मैंने सब कार्टूनिस्टों को बोल दिया कि अपने पंद्रह लोग को बुलाओ, क्योंकि दरबार हॉल में जाने का मौका मिलेगा नहीं, है ना।
कभी नहीं मिलेगा नॉर्मली,
ऐसे हम लोग तो जा, जाते जाते रहते हैं पत्रकार लोग, जैसे पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी में, है ना, और ऐसे भी जाके मिल लेते हैं राज्यपाल मैडम से। लेकिन ये जो सामान्य लोग हैं उनके लिए बहुत बड़ी चीज़ होती है, और वो ऐसे ही बड़ी चीज़ थी क्योंकि वो प्रोग्राम वहाँ पर प्राइवेट पहली बार हो रहा था, है ना।
बिल्कुल।
तो मुझे बहुत सारी चीज़ों से वो बचना भी था कि उनकी गरिमा बनी रहे। तो मैंने उसको बहुत ईश्वर की वजह से बहुत अच्छा कार्यक्रम हुआ। और उस उस प्रोग्राम में राज्यपाल मैडम ने सारे जो उनके वो थे उसको तोड़े, हाँ, जो प्रोटोकॉल्स को।
अच्छा, प्रोटोकॉल
इधर वाला माइक में बोले, इधर वाले माइक में ही मैडम हमेशा बोलती हैं, है ना। तो उस दिन वो माइक में थोड़ा सा दिक्कत थी, तो मैडम उधर वाले माइक में चली गई, उसको खराब है कर बोल के, है ना। और फिर वहाँ उन्होंने ठहाका लगवाया, उन्होंने पूरा हंसी मजाक किया, है ना, बृजमोहन जी के और महेंद्र जी के साथ पूरा, वो आप पूरा यूट्यूब में देख सकते हैं। तो वो जो उसके बाद वहाँ के लोगों का वो था कि पहली बार राज दरबार हॉल में ऐसा हास्य वाला प्रोग्राम हुआ है कि लोग हंसे, नहीं तो लोग ऐसे गंभीर <laughs> वहाँ बिल्कुल तो कोट टाई पहन के ऐसा बैठे रहते थे लोग।
हाँ, गंभीर मुद्रा में हमेशा।
तो, तो पहली बार वहाँ ठहाके हुए, हंसी हुई।
तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके साथ ईश्वर का जो कनेक्शन हर समय चल रहा है।
ईश्वर का कनेक्शन मेरे साथ हर क्षण है। मतलब मुझे जो लगता है कि क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि जिस दिन में मैंने ये मान लिया कि मैंने किया है उस दिन मैं ख़त्म, है ना, क्योंकि मुझसे करवाया जा रहा है, है ना।
हाँ, बिल्कुल। हाँ,
भाई मुझे अगर कोई प्रेरणा दे रहा है तो ऊपर वाला दे रहा है। अभी आप जैसे बोलते हैं ना, अभी बहुत लोग लड़ते रहते हैं कॉपीराइट, ये मेरा Cartoon, वो मेरा Cartoon. मैं बोलता हूँ कि काहे का कॉपीराइट, किस चीज़ को? जैसे हाँ, मेरा कहना है कि पूरा विश्व मेरा है, है ना, और मैं विश्व का हूँ, है ना।
हम्म, बिल्कुल।
भाई मेरे पास जो आइडिया आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है?
हाँ, बिल्कुल।
अब क ख ग किसने बनाया, किसने भाषा बनाई, वो बेचारा है क्या अभी?
हम्म,
कितने पीढ़ी लगी, है ना, और परिष्कृत होते गए हम।
बिल्कुल,
आज हम भाषा नहीं तो हम बंदर ही थे, है ना।
बिल्कुल।
तो किस चीज़ का कॉपीराइट मांग रहे हैं आप?
हम्म,
Triambak Sharma, तो Triambak Sharma कितने साल रहेंगे, है ना, और उसके बाद क्या का कॉपीराइट? तो मुझे कॉपीराइट का मतलब ये होता है कि आप किसी चीज़ को चुरा रहे हैं और उसके साथ गलत कर रहे हैं, वो कॉपीराइट मान सकता हूँ
हाँ, कि आप दूसरे की प्रॉपर्टी को अपना श्रेय दे रहे हैं।
कि हाँ, कि, कि मैंने आपकी किताब को मैंने अपने नाम से छपवा लिया, वो आ सकता है कि भाई ये चोरी है। लेकिन मेरा Cartoon अगर आपने छाप दिया अपने आपके अखबार में, मैगजीन में, और मैं आपको बोल रहा हूँ कि क्यों छाप दिया, तो ये मूर्खता है। मैं तो कहता हूँ जिसको छापना छाप दो, साभार लिख दो, साभार सबसे बढ़िया है, साभार लिख दो।
बिल्कुल।
कई लोग मुझसे बोलते हैं Cartoon, यार तुमने Cartoon Watch में छापा है ना, आप उसमें, उसमें से उठा लो और साभार Cartoon Watch लिख दो, छाप दो।
वहां से ले लो।
क्योंकि अब उसमें इतनी बड़ी लड़ाई क्या लड़ना है, है ना, कि मेरा, मेरा नाम भी मेरा नहीं है।
हम्म,
जब मैं लंदन में एग्जीबिशन लगाया था Cartoon की, उसमें लाइफ is a joke बनाया था लंदन में।
ओके।
लंदन में पंद्रह दिन Cartoon प्रदर्शनी लगी थी हमारी, वो नेहरू सेंटर है वहाँ पर, उसमें। तो मैंने उसमें ये बनाया था कि आप जब पैदा होते हैं, आप पे ऑप्शन होता है क्या कि आप किस देश में पैदा होंगे? नहीं। फिर आपका ऑप्शन होता है क्या कि आप लड़का बनेंगे कि लड़की? नहीं रहता। आपको ऑप्शन रहता है कि पांडे जी क्या पैदा होंगे कि शर्मा जी क्या? भाई ऑप्शन रहता तो अंबानी क्या पैदा होता है ना। भाई ऑप्शन है तो आप कहाँ जाओगे? आप तो ऊपर में जाओगे ना, अमिताभ बच्चन के पैदा होना चाहोगे। लेकिन अमिताभ बच्चन के पैदा होने से भी अभिषेक बच्चन को वो लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि वो कहाँ है? वो ऊपर वाले के पास है ना। तो आपके पास वो सब मैंने Cartoon बनाया था कि आप आप जो आत्मा होती है वो पहले सोच रही है कि मैं कौन से देश में जाऊंगी।
अच्छा।
आज हम देश पे गर्व करते हैं, अच्छी बात है, लेकिन अगर मैं अमेरिका में पैदा होता तो मैं क्या करता, तो मैं अमेरिका पे गर्व करता, है ना।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये कुछ भी चीज़ हमारे हाथ की नहीं है, और उसके बाद हम बोलते हैं कि ये मेरा है।
हम्म।
तो उसमें फिर आगे, आगे बनाया था मैंने कि आपका मकान है, मकान बनाया, उसमें लिखा हुआ है मिस्टर ए, है ना, और पचास साठ साल बाद वही मकान में लिखा मिस्टर बी।
हम्म।
और हम क्या बोलते हैं, I am the owner of house, I am the owner of this house.
आपका नाम तक नहीं है वहाँ पे।
Actually house is your, house is the owner.
House is owner.
हाँ, आप सिर्फ किराएदार हैं,
Very nice.
Registry में भले आप मालिक हैं, है ना। तो ये सब, और फिर लास्ट में इस तरह से पूरा आखिरी जो कंधे पे आदमी जाता है, है ना, तो उस समय तक वो सुन सकता है कि मेरे पीठ पीछे लोग क्या बोलते हैं। जब वो कंधे पे जा रहा होता है कि वही दो दोस्त उसके बारे में क्या बोलने लग जाते हैं, कोई अच्छा बोलता है, कोई बुरा बोलता है, है ना। तो ये सब चीज़ मैंने लाइफ is a joke करके बनाया था कि आपके हाथ में कुछ भी नहीं है।
ये सब जो यूट्यूब में है।
वो मैंने अभी उसको नहीं डाला है। हाँ, वो कोई 2008 में किया था, उस समय यूट्यूब नहीं सब बनाया था अपन ने। और फिर उसको मैं सोचा हूँ कि कुछ और अलग ढंग से कुछ और, क्योंकि जब आप कोई चीज़, एक चीज़ बनाते हैं तो शुरू में बड़ी अच्छी लगती है, फिर दो चार साल बाद देखो ना यार, इससे और अच्छा बना सकता था, ऐसा लगता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो अभी फिर मैंने अभी पच्चीसवें साल में मैंने शुरू किया, क्योंकि मैंने अभी तक अपने Cartoon पर ध्यान नहीं दिया था, मैंने दूसरों के Cartoon पर ध्यान दिया था, Cartoon विधा पर ध्यान दिया था, कार्टूनिस्टों पर ध्यान दिया था। तो मुझे लगा कि अब पच्चीस साल हो गए तो मुझे भी कुछ कार्टूनिंग पे अपना वाप-, मैं बंद कर दिया था अखबारों के बाद, क्योंकि अखबार में छपता था तो आप डेली बनाते थे जानबूझ के, अब वो बंधन था नहीं तो वो रुक जाता है वो कि किसके लिए बनाए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो फिर मैंने सोचा, फिर नया सोचा, तो फिर मैंने नया सोचा कि कबीर, कबीर के जो दोहे मुझे आकर्षित करते हैं, वैसे रामायण के दोहे आकर्षित करते हैं, वैसे गीता, मेरी माता जी का नाम गीता है तो गीता पुत्र हूँ, मेरे पापा का नाम मृत्युंजय शर्मा है, तो महामृत्युंजय मंत्र का पहला शब्द है त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीमामृतात्।
हम्म। अरे वाह।
तो जब ऐसी आपको ईश्वर ने वो पूरा, मेरे दादाजी ने नाम रखा था, पिताजी का मृत्युंजय और मेरा Triambak. मेरे दादाजी रामायण के प्रकांड पंडित थे, रामायण कंठस्थ थी उनको, तो वो मुझे पंडित Triambak प्रसाद शर्मा बोलते थे, है ना।
वाह।
मेरे नाम में आ, पासपोर्ट वगैरह सब में Triambak प्रसाद शर्मा है।
अच्छा।
मैंने प्रसाद को हटाया। क्यों हटाया? क्योंकि हमारे एक चलन है कि Triambak प्रसाद को कर देंगे टीपी,
हाँ।
जैसे आपने बनाया पीपी, है ना, जैसे प्रेम प्रकाश पांडे हैं Bhilai में, पी पी पी, है ना, तो अब वो चूँकि नेता है और उनका नाम फेमस हो गया तो प्रेम प्रकाश पांडे ही हैं, लेकिन अगर वो सामान्य आदमी होते हैं, है ना, तो उनको पीपी पांडे बोल देते हैं, है ना, तो टीपी शर्मा हो जाता मैं, तो मुझे वो करना नहीं था, तो इसलिए मैंने Triambak Sharma को ही वो रखा।
जी जी जी। हम्म।
और फिर मैंने एक वो मुहिम भी चलाई, जैसे मैं पर्यटन मंडल में गया तो वहाँ देखा कि एम जी श्रीवास्तव लिखा था, तो मैं उनके पास गया, बोला कि आपका पूरा नाम क्या है? बोला क्यों? भाई माँ बाप ने नाम रखा है तो पूरा नाम बताने के लिए रखा है। तो वो थोड़ा हंसमुख थे अभी मेरे मित्र, तो बोले मदन गोपाल श्रीवास्तव।
अच्छा।
तो बोले इतना अच्छा नाम, मतलब आपका नाम थोड़ा ख़राब होता है ना, है ना, मतलब इस तरह के कुछ ख़राब नाम भी हो जाते हैं, है ना, जैसे जो ख़राब नहीं होते लेकिन लाभ को लगते हैं।
हाँ। हाँ, ऑकवर्ड होता है लेकिन वो तो मीनिंगफुल ही, नाम तो कभी मीनिंगफुल होता है।
हाँ, जैसे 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 बाबूलाल अग्रवाल, तो हो सकता है बाबूलाल जी को अपना नाम लगता होगा कि यार तो बी एल अग्रवाल ठीक है, तो वो ठीक है, लेकिन आपका नाम इतना अच्छा है मदन गोपाल, तो, तो फिर उनको बात जमी, मतलब माँ बाप जब पैदा होते तो क्यों नाम रखते हैं, है ना, कि नाम करेगा लड़का हमारा, इसका नाम होगा।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
अब तो P P C P A B कर दिए, तो मतलब क्या हुआ? तो फिर उसको बात जमी। फिर जब मैं एक हफ्ते बाद गया तो बाहर बोर्ड लगा था सिर्फ मदन गोपाल, श्रीवास्तव हटा दिया,
वाह। वाह, बहुत शानदार।
हाँ मदन गोपाल। तो मेरा वही कहना है कि आप असली नाम को न छिपाएं, जो माँ बाप रखे हैं उसको फेमस करें। तो इसलिए मैंने प्रसाद को ड्रॉप किया कि क्योंकि लंबा हो रहा था और लोग सुविधा में उसमें जाते ही, तो इस तरह से मैंने Triambak Sharma, तो उसमें इंडिया टुडे ने वही किया। इंडिया टुडे उसमें जो लेख छापा पच्चीसवें साल में, तो इंडिया टुडे भी आजकल स्टाइल करता है कि पहले पैराग्राफ में उसने लिखा Triambak Sharma, फिर उसको ब्रैकेट में कर दिया टी एस।
यस।
टी एस <laughs> ने कहा, फिर आगे पूरा T S T S T S. बोला यार मैं तो अभी तक पी पी को हटाया था कि तभी इसने तो टी एस कर दिया।
हाँ, तो ये तो अब, अब क्या हटाऊं?
<laughs> अब क्या हटाओ। तो फिर हमने वो राजभवन में फिर वो उसी पे मजाक भी हुआ कि मतलब कि इतना बड़ा टी एस लिखा कि मेरे को भी शपथ ग्रहण करने की इच्छा होने लगी। <laughs> तो फिर वो पूरा माहौल उस पर चला गया, तो उसमें वो चल ही रहा था भूपेश बघेल से, हाँ, तो टी एस टी एस पे चल गया पूरा, है ना।
<laughs> जी। ढाई ढाई साल का। <laughs>
फिर वही मैडम ने भी फिर उसमें हंसी मजाक किया सब, है ना। तो आ, तो नाम को फेमस करना था मुझे, और ये ईश्वर की कृपा है कि वो हुआ। और पिताजी का नाम और हाँ गीता, जो अब मैं बता रहा हूँ, आ रहा था गीता, तो गीता एक ऐसा ग्रंथ है जो आपको जीवन का के बारे में बताता है। तो मेरी माता जी का पचहत्तरवां जन्मदिन था, वही जब मेरा पच्चीस में एक दिन को हो रहा था, माता जी का पचहत्तरवां जन्मदिन हो रहा था, तब मुझे आइडिया आया कि मुझे गीता पे, मुझे नेट पे वो मिला कि अठारह अध्याय होते हैं, अठारह अध्याय को एक एक वाक्य में किया था उसमें, एक शब्द एक वाक्य में एक अध्याय, एक अध्याय है ना, एक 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 लाइन बस।
उसका सार। एक अध्याय का एक सार।
और गीता सर अलग है जो अपन पढ़ते थे, तो वहाँ से पहले वो मिला मुझे अठारह अध्याय का अठारह वो पॉइंट्स मिला, तो मुझे लगा कि इस अठारह पॉइंट पे अठारह Cartoon बनाना चाहिए, ठीक है, गीता पर। और वो इंग्लिश, हिंदी और छत्तीसगढ़ी तीनों बनाया मैंने, ठीक है, माता जी को समर्पित करते हुए। मतलब Cartoon को नई पीढ़ी से कैसे जोड़ना है पॉजिटिव वे में। शुरू में लोगों को लगा कि गीता पे Cartoon बना रहा है, कुछ तो छोड़ दो, एक जन ने कमेंट किया था, तो मैं बोला पहले पढ़ तो लो,
पढ़ लो।
फिर उसने क्षमा मांगी कि बोला भाई मैं उन एक उस उस धर्म के प्रचार के लिए और, और वो नई पीढ़ी को कैसे कनेक्ट करें।
सहज सहज रूप से। बिल्कुल बिल्कुल।
फिर उसके बाद गीता सार मैं बचपन में देखता था कि कैलेंडर छप छपे रहते थे, मस्त कृष्ण जी का फोटो है और गीता सार क्या लेकर आए थे, क्या लेकर जा रहे हो। तो गीता सार पे मैंने करीब सोलह Cartoon बनाए, ठीक है। अब यहाँ से मुझे राह मिली, मतलब माता जी की कारण। उसके बाद फिर मैं कबीर पे आया, कबीर पे फिर ये अपने कुणाल शुक्ला जी ने उस कहत कबीर उसको छापा भी शोधपीठ से, तो वो मैंने दोहों पर Cartoon बनाए, चौबीस Cartoon उस पर बने।
कहत कबीर।
फिर मैं रामायण के दोहे जो हैं, है ना, भय बिन होए न प्रीत, और इस तरह की बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें चलती रहती हैं, है ना, कोई नृप होए हमें कहानी, है ना, और मतलब बहुत सारे ऐसे अपनी दोहे हैं जो अपन सामान्य भाषा में उपयोग करते हैं। तो फिर मैंने उन दोहों को ढूंढा कि जो सहज हो थोड़े, तो उस पर मैंने पहले चौबीस Cartoon बनाए तुलसी सुगंध के नाम से। उसका विमोचन हमने वो राजभवन में कराया था, वो उस प्रोग्राम में पच्चीसवें साल में पहली बार मैंने अपनी चीज़ का प्रकाशन किया, नहीं तो मैं दूसरों का ही करता था। और उसके बाद फिर मैंने सोचा कि इसमें रामायण पर और करते जाना चाहिए, तो 108 तक मैंने फिर मैंने उसमें उसके अर्थ भी लेने लग गए, क्योंकि सब दोहे समझ में नहीं आएंगे लोगों को, तो दोहे, उसके अर्थ और उस पर Cartoon. तो तुलसी सुगंध पे 108 Cartoon मैंने बना लिए।
और जहाँ तक हमें पता है कहत कबीर का जो आपने पुस्तक बनाई थी Cartoon वाली, जो दोहों को जो चित्रित किया था आपने, उसका विमोचन भी मुख्यमंत्री ने किया।
मुख्यमंत्री ने किया था, हाँ, कुणाल शुक्ला जी और हम लोग गए थे। और चूँकि कबीर शोधपीठ के माध्यम से हुआ था और भूपेश बघेल जी ने ही उनको ये पद दिया है। तो इसलिए वो बिल्कुल सही था निर्णय और मुख्यमंत्री जी ने भी तारीफ़ की उसकी। और ये इसके लिए भी एक साहस चाहिए ना, ये कुणाल शुक्ला में साहस था कि वो उन्होंने इसको प्रकाशित किया, नहीं तो और कोई होता तो अरे नहीं भैया कबीर को Cartoon से कैसे जोड़ रहे हो। तो वो जो वो जो सम, समझ है, है ना, तो वो समझ अब लोगों में आ रही है, है ना, कि अब अब लोग, क्योंकि मैंने Cartoon से लोगों को डरना नहीं है सिखाया। मतलब सरकार के साथ हम पर्यावरण संरक्षण मंडल के साथ करते हैं। अभी हम पाँच तारीख को विश्व Cartoonist दिवस है, कल विश्व हास्य दिवस था, कल जब आप आने वाले थे, कल का दिन और अच्छा होता वैसे। हाँ, तो विश्व हास्य दिवस जो है प्रथम मई के प्रथम संडे को मनाया जाता है, इसलिए उसकी तिथि बदलते रहती है। लेकिन विश्व Cartoonist दिवस पाँच मई को होता है, तो हम पाँच मई को पहली बार वो कार्यक्रम कर रहे हैं यहाँ और संस्कृति विभाग के साथ, और दो Cartoonist को बुला रहे हैं, एक दिल्ली से एक बेंगलोर से। तो आप भी उसमें आइए पाँच तारीख को शाम को प्रदर्शनी भी लगा रहे हैं। तो हम एक संस्कार पता कर रहे हैं कि Cartoon जो है वो सिर्फ नेगेटिव नहीं है, है ना, वो आपको आपकी गलतियां दिखाता है। वैसे ही हम Cartoonist लोगों को हमको खुद की अपनी गलतियां देखनी चाहिए, है ना, हर व्यक्ति को अपनी गलतियां देखनी चाहिए और स्वयं पे हंसना चाहिए। तो स्वयं पे हंसना सिखाने वाली चीज़ है, क्योंकि हम लोग सब धीरे धीरे डेवलप हर कोई हो रहा है। हर आप जो पहले सोचते थे दो साल पहले, आज नहीं सोचते। तो हम हर तरफ से आगे बढ़ रहे हैं, तो हमें ऐसे ही बढ़ना है।
और बिल्कुल संभावनाएं हर क्षेत्र में होती है। और हम बात कर रहे थे कुछ देर पहले क्रिएशन की, तो ये जो Cartoon जो बनाना, जो स्केच आर्टिस्ट होते हैं, जो Cartoonist होते हैं, ये फुल ऑफ क्रिएटिविटी होते हैं। ये सब क्रिएशन का काम है। आप किस प्रकार से Cartoon के माध्यम से रामायण, गीता जैसे जो हमारे इतने बड़े ग्रंथ हैं, इनको आप किस प्रकार से चित्रित करते हैं ताकि सहज भाषा में आज का युवा वर्ग उसको समझे। और जिस प्रकार से कबीर के दोहों को भी, वो पुस्तक मैंने भी पढ़ी है, तो किस प्रकार से कबीर के दोहों को भी बहुत आसानी से लोग समझ पाए, उसके लिए चित्रण किया गया था। ये काबिल तारीफ काम है। Triambak जी, एक दौर आया विश्व के सामने कोविड का।
जी।
कोविड काल में लगभग सभी इंडस्ट्रीज़ में, क्योंकि पूरे विश्व में लॉकडाउन की परिस्थिति बनी हुई थी, और कोविड काल में हम मजबूर थे कि हम बाहर नहीं निकल सकते, हम बहुत से सरकारी नियमों से बंधे हुए थे, हमें खुद के हेल्थ की बहुत फिक्र थी और हमारे कारण किसी और की हेल्थ ख़राब ना हो इसकी फिक्र थी। लेकिन इसके कारण बहुत सी इंडस्ट्री गड़बड़ में दिक्कत हुई, उसमें अपॉर्चुनिटीज़ की कमी आई, स्लो डाउन आया, विश्व की जीडीपी को फ़र्क पड़ा, इकोनॉमिक क्राइसिस आए। तो आपकी इंडस्ट्री को कितना फ़र्क पड़ा?
हमारी इंडस्ट्री तो वैसे ही कोरोना काल में जी रही है, है ना, तो इसलिए हमको कोई खास फर्क नहीं पड़ा। और वैसे भी हमारी इंडस्ट्री जो है ऑनलाइन वाली है, हो गई है, तो इसलिए। लेकिन मेरा ये मानना है कि कोरोना काल जो है पूरी मानव जाति के लिए एक ऐतिहासिक समझ बढ़ाने वाली चीज़ थी, क्योंकि हम लोगों ने इतना दोहन अपनी चीज़ों का किया है और निरर्थक जो बोला ना, जैसे हम बोला ना मारवाड़ी,
हम्म, हम्म,
बचत हम नहीं हम नहीं कर रहे हैं, प्रकृति की बचत नहीं कर रहे हैं, तो प्रकृति बदला लेगी, है ना।
हम्म।
आपने आपने अति की, आपको इतना इतनी जल्दी है आपकी, आपको तो बस घूमते रहना है। जैसे हिमांशु जी आपका Interview में सुन रहा था कि बोले कि मैं आठ दिन एक शहर में नहीं रहता, है ना। तो आप आप इतनी तेज़ी से घूम रहे हैं जितनी धर, जितनी धरती नहीं घूम रही है, आप धरती के अंदर उतनी तेज़ी से घूम रहे हैं, राइट।
बिल्कुल।
और कोई ज़रूरी नहीं है उतना करने का, मतलब लिमिट क्या है,
हम्म। हाँ, कोई लिमिट नहीं है।
है ना। लिमिट तो मारवाड़ी शमशान घाट है, है ना। तो आ, तो वो जो कोरोना काल ने बताया कि तुम कितनी मिथ्या चीज़ों में पड़े हुए हो,
अंत अंत तो वही है। हाँ,
है ना। भाई एक अच्छा जीवन जीने के लिए अच्छा घर चाहिए, अच्छी गाड़ी चाहिए, अच्छा ठीक ठाक पैसा चाहिए, और आप उसका आनंद लो, परिवार का, आप परिवार का आनंद ले नहीं पा रहे हो, है ना। आपको आनंद किसमें आ रहा है कि दूसरों को दिखाने में, शो ऑफ में।
बस शो ऑफ।
हमने शो ऑफ को ही आनंद मान लिया कि मैं विदेश जाऊंगा और आके फ़ोटो डालूंगा तो आप चिढ़ेंगे या जलेंगे तो मुझे आनंद आएगा।
इन चीज़ों का कारण क्या हो सकता है?
इसका कारण वही है कि शिक्षा, वो जो हम दूर हो गए ना गीता से, रामायण से, संस्कार से दूर हो गए।
बहुत सही बात।
संस्कार क्या सिखाता है? संस्कार सिखाता है कि हमको किसी की हेल्प करना है, हमको किसी किसी को दुख नहीं देना है, हमको नाहक किसी को परेशान नहीं करना है। हाँ, लेकिन जब कोई हमारे पर आएगा तलवार उठाना है अगर अति करेगा तो, लेकिन है ना, छोड़ना भी नहीं है। तो वो चीज़ हमको जो सिखा रही है, तो कोरोना काल मेरे मेरे हिसाब से बहुत ज़रूरी था। और पूरे देश में अगर मैं मेरे को अगर कहा जाए कि कैसे पूरे विश्व को हैंडल करना है, तो मैं तो हर साल एक महीने का लॉकडाउन कर दूँ, हर साल एक महीना लॉकडाउन। आप सोचिए लॉकडाउन में बादल दिखने लग गए थे मुंबई वालों को, है ना,
बादल दिखते थे, पंजाब से हिमालय दिखने लग गया था।
हिमालय दिखने लग गया था। सोचिए, क्योंकि हमने निरर्थक कार्य प्रारंभ कर दिया है और उसका अंत नहीं है, तो प्रकृति छोड़ेगी नहीं आपको।
बिल्कुल, प्रकृति हमें इतना कुछ देती है तो हमारा भी कर्तव्य है प्रकृति की संरक्षण करना। और देखिए ये होता है Cartoonist के एक कला क्षेत्र के व्यक्ति की थिंक प्रोसेस, कितने अलग तरीके से Triambak जी सोचते हैं और इसी की शायद इसी सोच को आप लोग Cartoon के माध्यम से लोगों तक पहुंचाने का काम करते हैं। Triambak जी, एक बड़ी कहानी आपने बताई अपने पूरी बचपन से लेकर अभी तक के जीवन की। इसमें एक कहानी कहीं ना कहीं छूट रही है, वो कहानी है सबकी लाइफ में एक फेज आता है विवाह का, क्योंकि आपकी लाइफ स्ट्रगल भी भरी हुई है क्योंकि आपका क्षेत्र अलग है और उपलब्धियां भी भरी हुई हैं इसमें। आपने लीजेंड से मुलाकात की, लीजेंड के साथ काम किया और सबसे बड़ी बात है आपने पूरे देश भर के Cartoonist को सम्मान दिलाने के लिए उन्हें एक मंच पर लाने की जो कोशिश की, और देश ही नहीं आप तो विदेशों तक जाके भारत की आपने पॉपुलैरिटी की, Cartoonist जितने भी वर्ल्ड में हैं उनके साथ काम किया, उनकी ख्याति आपने दिलवाई और आप काम कर रहे हैं। तो इसका जो एक फेज था उसमें ऐसा कब ऐसा वाक्य आया कि नॉर्मली शादी जब होती है बड़े होने के बाद तो पूछा जाता है लड़का क्या करता है, तो वो कोई ऐसा वाक्य होगा, क्योंकि आप हल्का सा मुस्कुराए, तो वो कोई वाक्य होगा तो आप बताएं।
नहीं, वो मौका ही नहीं दिया मैंने। असल में मैंने प्रेम विवाह कर लिया है ना, कश्मीरी ब्राह्मण से, जो आज कश्मीर समस्या आपको चल रही है, मैंने कश्मीरी ब्राह्मण से शादी की और वो मेरी आज बहुत अच्छी सहयोगी हैं, मेरी हर काम में मेरी मदद करती हैं, है ना। और मेरा उस समय था कि एक दो लोग पीछे पड़े थे कि आप लड़की देख लो आके अरेंज मैरिज के लिए।
अरेंज मैरिज के लिए।
मेरे मदर फादर ने भी कहा था। एक राउरकेला से कोई व्यक्ति थे, वो आ भी गए थे, मुझे देखकर उन्होंने उन्होंने मुझे पसंद कर लिया था और वो चाह रहे थे कि एक बार मैं उनकी बेटी को देख लूँ। लेकिन मेरा एक वो मानना था कि मैं किसी लड़की को देखकर ना नहीं करूँगा।
हाँ, बहुत बहुत शानदार।
मतलब मुझे वो ट्रेडिशन का वो पार्ट पसंद ही नहीं है कि भाई आप फ़ोटो देख लो, वो सब कर लो, अगर फ़ोटो पसंद हो आपको और आप नाइन्टी परसेंट ओके हो तब आप उस प्रक्रिया में जाओ कि आप जो जाके बात।
जाओ,
अब आजकल तो खैर बहुत डेवलप हो गया, हमारे टाइम में उतना था नहीं, तो उस समय देखना ही मुख्य था। और मैं उस देख कर मैं आ जाऊं उनके यहाँ चाय नाश्ता करके और फिर और फिर मना कर दूं, वो मेरे आ, को स्वीकार नहीं है ना।
हाँ, और मना कर दूं, बोलिए। बहुत बढ़िया, बहुत।
वो मैं किसी लड़की को मना करने वाला नहीं हो सकता, है ना। आप पहले ही मत जाओ, पहले ही फ़ोटो देख के ही बोल दो कि, और चूँकि मुझे नहीं करना था तो मैंने कहा कि मुझे नहीं करना है। और मैं, मेरा ये था कि शादी भी मैं करूँ तो किसी लड़की का जीवन बना दूँ, है ना। मतलब उसको लगे कि हाँ कुछ उसके जीवन में नया हो गया।
है ना? एक होता है कि जिसके पास सब कुछ है उसके पिताजी सब कहीं भी शादी करा देंगे, है ना। तो मुझे वो सहज वाला नहीं करना था, शायद ईश्वर समझ गया था, तो इसलिए उन्होंने मुझे प्रेम करा दिया, जिससे एक मतलब उनके फादर वगैरह नहीं थे, जो भी था, तो वो अपन उसमें नहीं जाते। तो लेकिन मुझे एक संतुष्टि मिली कि मुझे, मैंने एक लड़की का जीवन संवारा शादी करके, और वो उसने मेरा जीवन संवारा शादी को निभा के।
बहुत शानदार। देखिए कम शब्दों में आप विचारों के जो भाव है ना, उनको आप समझने की कोशिश कीजिएगा तो मुझे लगता है बहुत कुछ Triambak जी ने आपको बताया और बहुत सारी बातों के बारे में मुझे लगता है कि Triambak जी का ये Interview है, ये वाकई लोगों के लिए प्रेरणा बनेगा। और कुछ और प्रेरणादायक बातें हम Triambak जी से लेते हैं। Triambak जी, जो आज का आज का जो यूथ है, खासकर कोविड के बाद, वो थोड़ा सा यूथ में भटकाव की स्थिति है, what to do and what not to do, थोड़ा सा असमंजस है। कभी पैशन पैशनेट है लेकिन फाइनेंसेस सामने आते हैं, रोड़े बनते हैं। कभी फाइनेंसेस हैं लेकिन उतने बड़े प्लेटफॉर्म्स नहीं हैं, कभी प्लेटफॉर्म्स हैं, पैशन है लेकिन फाइनेंसेस नहीं है। तो और कभी ये होता है कि करना मैं ये चाहता हूँ लेकिन परिवार वाले कुछ और चाहते हैं, और इसमें सबसे बड़ी बात आती है परिपक्वता की जो कमी होती है। तो यूथ क्या करे, यूथ को आपका एक संदेश।
यूथ जो है वो हमसे आज ज़्यादा आगे है सोचने में, और उसलिए उस, उनको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, वो पहले ही ज़्यादा समझदार हैं हम लोग से। और उनमें जो कमी है वो संस्कार की ही आ रही है, है ना। मतलब आज हमने अभी जो पीढ़ी है वो बदतमीजी की पीढ़ी है, मतलब मैं उसको बदतमीजी की पीढ़ी मानता हूँ कि आप कितने ज़्यादा बदतमीज हैं आपको उतना अच्छा माना जाएगा।
इसमें कंपटीशन।
हाँ, कितने आप बदतमीजी से बात करते हो, कितने इलॉजिकल बात करते हो, कुतर्क करते हो, तो कुतर्क का ज़माना है। तो जेएनयू जैसे संस्था है, तो जेएनयू संस्था जो है वो तर्क सिखाती थी, लेकिन अब वो कुतर्क सिखा रही है, है ना। वहाँ के लोग कुतर्क करने लगे हैं। तर्क और कुतर्क में बहुत अंतर होता है, है ना, बेशर्मी वाला अंतर होता है। एक लॉजिकल हम साइंटिफिक और सब बात करें तो वो एक अच्छी चीज़ है, तर्क अच्छी चीज़ है, लेकिन हम तो तर्क के पार जाने वाले लोग हैं, लेकिन ये कुतर्क में आ रहे हैं, तो कुतर्क का कोई इलाज नहीं है, है ना।
कोई इलाज नहीं।
भाई मुझे आपका चेहरा पसंद नहीं है, अब तो इसका क्या इलाज है, है ना। लेकिन हाँ मैं बताऊं कि भाई आपके चेहरे में ये ये अपन वो कर सकते हैं, थोड़ा सा आप दौड़ेंगे तो अपन ये ठीक कर लेंगे, ये दवाई लेंगे तो ठीक, तो आपका चेहरा ठीक हो सकता है, लेकिन मुझे आपका चेहरा पसंद ही नहीं है, तो ऐसा थोड़ी कुतर्क होगा। और I and I I don't care, I don't care, है ना, और फिर और फिर चल रहा है सेल्फ लव, है ना।
ये एक नया ये स्लोगन में है।
और हमारी गा, हमारे गाने भी अब वही सिखा रहे हैं कि थोड़ा मतलब ही हो जाओ, है ना, है ना। हमारे न्यूज़ चैनल भी सिखा रहे हैं कि सुनो सब, अपनी सुनो, दिल की सुनो। तो भाई अगर हर कोई अपनी ही सुनेगा तो फिर समाज कैसे रहेगा? मेरी, मैं अपनी सुन रहा हूँ कि मेरे को आपको मर्डर करना है, तो आप मान लेंगे क्या? फिर कानून आएगा, फिर समाज आएगा, है ना, आप संस्कार आएगा कि आप कैसे काम कर सकते हैं, आपको क्या तकलीफ है। नहीं, मुझे तो
करना है।
करना है, मुझे मज़ा आएगा, फॉर फन, ऐसा होता है क्या? लेकिन अभी की पीढ़ी बहुत सारी चीज़ें जो स्वतंत्रता स्वतंत्रता मिली है उसका दुरुपयोग कर रही है, है ना। सभी नहीं बोल सकते, लेकिन मैक्सिमम पीढ़ी जो है वो इंस्टा ज्ञान, इंस्टाग्राम के बेवकूफ़ी भरे जो कोटेशंस हैं, है ना, उसमें कुछ अच्छे भी हैं, लेकिन अधिकतर आप किससे अट्रैक्ट होते हैं? जो गलत टाइप का होता है और आपको ठीक लगता है, है ना। तो अब वो जो ठीक है कि पुरानी चीज़ों में जो बुराइयाँ हैं उसको ठीक होनी चाहिए, कि पुरानी जो सास बहू की दिक्कतें थी वो भी गलत थी, है ना। अब सास बहू को मित्र होना चाहिए, है ना। तो बस वो सब चीज़ें ठीक है, लेकिन अब आप उसको और अति में ले जाएं, है ना, तो वो हम उस तरफ जा रहे हैं कि अब शराब जो है वो इतनी स्वीकार्य हो गई, इतना चाय की तरह लोग शराब पी रहे हैं, और हर वेब सीरीज उसमें ऐसा दिखाते हैं कि मतलब शराब के बिना तो कुछ जीवन ही नहीं है, है ना।
फैशन बन बन गई है। फैशन।
तो आप
आपको क्या लगता है Triambak Triambak जी की मतलब आप बहुत जहां तक आपसे बात करने की समझ में आया, बहुत गहन आपका चिंतन मनन एक प्रोसेस है आपके दिमाग में। क्या लगता है कि इसका कारण क्या होगा? क्या हम अपने मॉरल वैल्यूज भूल गए हैं, या हम अपने संस्कृति को पूरी तरह भूल गए हैं, या आपके हिसाब से आपकी राय क्या है इसमें कि इसका कारण क्या होगा?
वही संस्कृति भूल गए ना हम, क्योंकि हमने माँ बाप को बेवकूफ़ समझ लिया, है ना, और हर पीढ़ी वो समझती है, है ना। लेकिन अभी की पीढ़ी अब उस, उसको हम वो पीढ़ी हैं जो पिताजी से भी झापड़ खाएं, डांट खाएं, और अपने बच्चों को मारे नहीं, बच्चों को भी डांट खाएंगे, है ना। हम लोग वो पीढ़ी है कि दोनों तरफ से हम मार खाएंगे, हम मध्यम वर्ग की पीढ़ी हो गए, है ना, कि हमारे पिताजी तो हमको खूब मारते थे, है ना।
हम मध्यम वर्ग की पीढ़ी हो गई,
तो लेकिन कुछ परिवार और संस्कार जो है वो जैसे बहुत अच्छे सीरियल है, जैसे आपका तारक मेहता का उल्टा चश्मा है, उसमें आप देखो एक संस्कार दिखता है, है ना। आप ऐसी चीज़ें लोगों को दिखाओ, है ना।
हर पीढ़ी में संस्कार।
लेकिन अब आप वेब सीरीज़ में क्या दिखा रहे हो? वेब सीरीज़ में जो दिखा रहे हो वो बच्चा वही सीखेगा, आप परोस वही रहे हो।
क्या लगता है हम लोग अपनी वैल्यूज पूरी तरह से भूल गए हैं कि देखिए विदेश विदेशी लोग भारत की संस्कृति को अडॉप्ट किए जा रहे हैं और हम उनकी संस्कृति को अडॉप्ट करने में लगे हुए हैं। तो ये जो इंटरचेंज ऑफ फेजेस हो रहा है, interchange of culture and सिविलाइजेशन हो रहा है, क्या लगता है कि हम अपने मूल नाच की ओर जा रहे हैं? हम अपना एक दिन तो ऐसा आएगा कि हम अपनी संस्कृति पूरी तरह से विलुप्त हो जाएगी।
वो हो, होने नहीं देंगे अपन लोग, लेकिन आ, होता क्या, अट्रैक्शन जो होता है ना, जैसे अपन लोग जब छोटे थे उस समय एक हिप्पी लोग का टाइम आया था, है ना, हिप्पी कट लोग, लंबे लंबे बाल वाले, है ना।
जी जी
तो असल में हर हर काल कालखंड में जो युवा होता है वो थोड़ा सा बागी होता है और होना भी चाहिए, लेकिन उस बागीपन के साथ अभी ये वाली जो पीढ़ी है उसमें समझ भी आ रही है, हमसे आगे भी हैं लोग और इसमें अच्छे लोग भी हैं, लेकिन जो ज़्यादा चीज़ें अट्रैक्ट हो रही है तो या तो वो उससे, ये ट्रांजिशन पीरियड है, तो या तो उससे बहुत जल्दी मुक्त हो जाएंगे, क्योंकि हमको जिस चीज़ को मुक्त होने में बहुत टाइम लगा, वो हमको लगा मान लीजिए पच्चीस साल उससे मुक्त मुक्त पच्चीस साल बाद भी हम उतने मुक्त नहीं हुए, क्योंकि हमारा उस टाइम चला गया है ना उसी दौरान। लेकिन ये लोग क्या एक दो साल में मुक्त हो जाएंगे तो वो निकल जाएगा उन लोग का। तो जैसे होता है चलो कर ही लो आप, देख लो करके, है ना।
करके देख लो।
लेकिन उसमें क्या करके देख लो मैं, अब जैसे अब तो ड्रग्स में आ गए लोग, है ना, अब ड्रग्स दिखाते हैं बढ़िया उसमें वेब सीरीज में, वो नाक से घुसाते हैं, है ना, पता नहीं नाक से पाउडर खींच रहे हैं।
हाँ।
मतलब ये आज तक मुझे ये समझ में नहीं आया कि जैसे कि लोग इसको करते कैसे हैं
अब क्यों
और क्यों, है ना। जैसे सिगरेट पीना है जो स्टाइल के लिए कोई शुरू करते हैं लोग, हुक्का चलता है, मतलब इन लोगों ने ऐसी चीज़ें स्वीकार कर ली हैं जो, और फिर अगर वो धीरे धीरे आपको आदत बन गई, चीज़ें उपलब्ध हैं तो आप, मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप बियर मत पियो या सिगरेट आप पी के देख लो, लेकिन उसके अगर अपने बंधु उसके बंधुआ बन गए तो आप गए भाई।
हम्म तो उसके गुलाम नहीं बनना है।
ये सब चीज़ें समाज में हैं तो वो आप टेस्ट करके देख लो, इच्छा है तो। जैसे मेरी आज तक सिगरेट पीने की इच्छा ही नहीं हुई, है ना, तम्बाकू खाने की इच्छा ही नहीं हुई, तो अब उसको उसके लिए मैं दोषी थोड़ी हूँ, है ना, और ना ही मैं कोई डर के नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं एक बार वो किसी दोस्त ने दिया, मैं खांसी आई, मैंने छोड़ दिया, मुझे मुझे नहीं मुझे समझ में नहीं आया वो।
नहीं, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो अच्छी चीज़ है नहीं समझ में आना से। तो वो जो किसी भी चीज़ के गुलाम हो जाना, ये जो भाव है, है ना, वो गलत है। और आ, हमको मतलब इनर कॉन्शियस कॉन्शियस हमारा इतना अच्छा होना चाहिए कि हम उन चीज़ों से पार, को सामने हमारे बैठ के पीर भी रहा है तो हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, हाँ, कि लालच नहीं आना चाहिए। वो लालच और वो वो एक पता नहीं अजीब सी चीज़ होती है।
क्या लगता है आपको कि आत्म संयम की कहीं ना कहीं कमी है?
हाँ, संयम की कमी तो है ही, क्योंकि और दूसरा क्या है कि या तो नई पीढ़ी को आसानी से सब कुछ मिल गया और परिवार ने ध्यान नहीं दिया, वो वाली पीढ़ी ज़्यादा बिगड़ रही है। अभी क्या हो रहा है कि माँ बाप दोनों नौकरी कर रहे हैं, बच्चा जो है बच्चा जो है वो दाई के भरोसे है या नौकर के भरोसे है, तो उसको संस्कार किसके मिल रहे हैं, है ना, नौकर के मिल रहे हैं। और वो उसका जो बॉन्डिंग बॉन्डिंग है माँ बाप के साथ नहीं जम रही है, बन नहीं रही है। जैसे हमारे बच्चों को हम इतना वो रखें कि वो दिल पढ़ने बाहर जाने के लिए वो भी नहीं जा पा रहे हैं, हम भी नहीं छोड़ पा रहे हैं, हैं या तो उनको पहले तैयार कर रहे हैं कि भैया कैसे होगा, है ना। तो वो जो अब आप उसको ये अच्छी चीज़ है, उसको क्या बोलेंगे, होम सिकनेस। मतलब अंग्रेजों ने क्या कर दिया, अच्छी चीज़ों को बिगाड़ दिया। होम सिकनेस, अरे भाई होम रिचनेस है वो, है ना। होम हेल्दी होम है, हेल्दी होम है हमारा, कि हमारा होम इतना हेल्दी है कि हमारा बच्चा जाना नहीं चाहता।
कितना बड़ा देखिए, कितना बड़ा संदेश था इस इस सेंटेंस में कि हर सिक्के के सिक्के के दो पहलू होते हैं, आप दूसरे पहलू को भी पकड़ना और समझना बहुत ज़रूरी है। Triambak जी ने बातों ही बातों में, जैसे Cartoon के माध्यम से Triambak जी बहुत बड़े बड़े संदेश देते हैं, इवन रामायण, गीता और कबीर के दोहे दोहों को भी चित्रण चित्रित किया है। और ऐसे ही और भी Triambak जी बड़े बड़े काम करेंगे, ये हमारी अभिलाषा भी है और हमारी कामना भी है। और ईश्वर और इन्हें संभ्रांत करें और ये विश्व वैश्विक पटल पे Chhattisgarh और भारत का नाम रोशन करे, यही हमारी अभिलाषा है। Triambak जी, अंत का प्रश्न से पहले एक प्रश्न और, क्योंकि आपकी जो कॉन्सेप्ट्स हैं, आपकी जो सोचने का तरीका है वो इतना प्रभावशील है, जो भी दर्शक इस Interview को देखेंगे मुझे लगता है कि वाकई बहुत, ये वीडियो कितना भी लंबा हो जाए लेकिन इसमें जो कंटेंट है, हम भी चाहते हैं कि जैसे आपने यूट्यूब पे पूरी गैलरी ओपन करके रखी है, तो ये भी यूट्यूब पे अनुभवों की एक गैलरी बने। एक चीज़ जो आप अब तक नहीं कर पाए समाज, प्रदेश, देश, विश्व और आने वाले समय में आ, काश आप कर पाए, ऐसा कोई एक चीज़।
नहीं, मुझे मुख्यमंत्री बनना है प्रदेश का।
<laughs> बहुत शानदार। और बिल्कुल हर व्यक्ति की अभिलाषा होनी चाहिए और हमारी शुभकामनाएं हैं। तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो इस समय ये Interview देख रही हैं, एक प्रोस्पेक्टिव है, एकदम साफ सुथरा और ज्ञानवान।
क्या है ये मजाक में, सत्य को मजाक में कहा जा सकता है, ठीक है। तो अगर आपको कोई परिवर्तन लाना है तो आपको पास वो पावर होना चाहिए, है ना। जैसे मैं कल राज ठाकरे को सुन रहा था, है ना, कि उसने कहा कि मुझे मुख्यमंत्री बनने का शौक नहीं है, लेकिन मुख्यमंत्री इसलिए बनना है क्योंकि मुझे चेंजेस लाने हैं, है ना। तो जैसे मोदी जी आज चेंजेस ला रहे हैं क्योंकि प्रधानमंत्री हैं तभी ला रहे हैं ना, है ना। भूपेश बघेल चेंजेस ला रहे हैं कि या कल लोगों सबको उन्होंने बासी खिला दी, तो ये मुख्यमंत्री होने के कारण हुआ ना। तो वैसे ही अगर मुझे कुछ चेंजेस जो अब जो बचे हैं जो मुझे लाने हैं, उसके लिए मुझे किसी न किसी पद की आवश्यकता होगी, चाहे मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, है ना। तो उस तरह का पद ईश्वर चाहेगा तो मिलेगा।
बिल्कुल, और अब तक तो आप साफ नीयत से जो काम कर रहे हैं उसमें सदैव ईश्वर आपके साथ ही रहा है और आगे भी हम आशा करते हैं कि साथ में ईश्वर का आशीर्वाद बना रहे और ऐसे ही आप समाज हित में, राष्ट्र हित में, प्रदेश हित में अच्छे अच्छे कार्य करें। अंत में जाते जाते जैसे हम अपने साक्षात्कार में विशिष्ट अतिथियों से बहुत से प्रश्न पूछने के बाद एक प्रश्न पूछते हैं कि जो पीपी शो Swaraj Mission पे जो पीपी शो की जो शुरुआत हुई थी उसका कॉन्सेप्ट कैसा लगा और उस उसके बारे में आपका क्या फीडबैक, क्या सोचते हैं आप, क्या राय है आपकी?
प्रकाश पुंज, तो मैं आपसे फिर वो आग्रह करूंगा कि पीपी शो को प्रकाश पुंज शो करें, है ना, क्योंकि आपका प्रकाश और पुंज दोनों है, यहाँ प्रकाश के साथ ही हो रहा है सब चीज़, है ना। तो पीपी शो बोलने से एक थोड़ा सा कॉमेडी टाइप का लगता है, है ना, लेकिन प्रकाश पुंज शो बोलेंगे आप तो हम उसको ज़्यादा वो करेंगे, है ना। तो मेरा जो अभियान है उसके तहत मैं आपका नाम भी चेंज करना चाहता हूँ, प्रकाश पुंज शो, है ना। तो प्रकाश पुंज शो की तारीफ मैंने पहले ही कर दी थी कि जो साक्षात्कार लेने वालों का साक्षात्कार करता है, और दूसरा आपने जिस शिद्दत से चीज़ें पूछी है, क्योंकि सबसे बड़ी बात थी कि आपके पास कोई टाइम लिमिट नहीं थी। आज हर व्यक्ति इसी में फंसा हुआ है। चैनल वाले इतने तेज़ी से बोलते हैं भाई, क्यों बोलते हैं मुझे समझ में नहीं आता। इतनी तेज़ी से बोलते हैं कि मेरे कान उसको रिसीव नहीं कर पा रहा है, और मुझे लगता है कि वो ख़राब बोल रहा है, इतनी तेज़ी फास्ट बोल रहे हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। मैं बोला नहीं कि हम वही अजीब से दौर में जा रहे हैं, और फिर वो बिल्कुल बिल्कुल पाँच सेकंड पाँच सेकंड में अपनी बात बोलिए, दस सेकंड में अपनी बात बोलिए, वही ऐसा। ये जो भागम भाग है ईश्वर ने हमको नहीं दिया था, ये हमने बनाया है ना।
ये हमने बनाई, बहुत बहुत बड़ी बात, बहुत बढ़िया।
तो आज जो आप जिस आनंद से आप Interview ले रहे हो, है ना, नहीं तो आदमी
जी। <laughs>
है ना ऐसा इशारा, रोल डाउन, भाई जिसको देखना होगा देखेगा, लेकिन देखेगा तो अच्छे से देखेगा, है ना।
जी। बिल्कुल।
हमें कौन सा यूट्यूब ने बोला है कि आधे घंटे से ज़्यादा मत बनाना, है ना।
जी जी।
और तो वो जो आनंद है, ये Interview लेने से जो मुझे आनंद मिल रहा है और जो आपको लेने में मिल रहा है और जो लोगों को सुनने में मिलेगा, यही कॉम्बिनेशन इसको अच्छा बनाता है। तो प्रकाश पुंज शो प्रकाश फैलाता रहे, ये हम चाहते हैं ऐसे ही, और उनके अंदर क्या जो का जो प्रकाश है जिनसे आप बात कर रहे हैं वो भी और उनको लोगों को मिलता रहे।
बहुत गहरी बात और मैं अभी इसी शो पे बोलता हूँ कि अगले जो सीरीज़ अगला जो भी एपिसोड शूट होगा, अब वो नाम चेंज हो जाएगा। द पीपी शो की जगह अब आज से, अभी से ये शो The Prakashpunj show के नाम से जाना जाएगा। और बिल्कुल ये यूनिकनेस होनी चाहिए अपने नाम पे की गरिमा लोगों को पता होनी चाहिए। और गरिमा तो ऐसे अतिथियों के अनुभवों से बनती है, जो जो अनुभव आज Triambak जी ने शेयर किया है दर्शकों के साथ, ये वाकई अतुल्य है, क्योंकि जो भी व्यक्ति इनके बातों को गहराई से समझेगा, मुझे लगता है कि सारे सॉल्यूशंस मिल चुके हैं। और ऐसे ही बड़े और ज्ञानवर्धक इंटरव्यूज़ के सेशन में अगले शो में हम फिर से किसी विशिष्ट अतिथि से मिलेंगे। तब तक के लिए देखिए, देखते रहिए The Prakashpunj show Swaraj mission पे। नमस्कार।
धन्यवाद।